हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं Nishant, team physics CLC Sikar। तो आप लोगों की JEE की प्रिपरेशन को शार्पनेस देने के लिए और चैप्टर वाइज क्विक रिवीजन के लिए टीम CLC ने जो GuruNEETi cum previous years papers for JEE Main की सीरीज चला रखी है, उस सीरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं यूनिट 14 को। इससे पहले हम 13 यूनिट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यूनिट 14 में हम वेव ऑप्टिक्स, सेमीकंडक्टर और एटॉमिक Physics के जो 2019, 2020 और 21 के फरवरी और मार्च अटेम्प्ट में जो क्वेश्चंस आए हैं उनको यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो उम्मीद है सबकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। चलिए फिर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो एक चीज और बता दूं इसमें मैं कि क्वेश्चन जो है इस पोर्शन से काफी ज्यादा अमाउंट में आए हुए हैं। तो ये जो यूनिट है हमने दो पार्ट में रखी है। कुछ क्वेश्चंस को हम आज इस पार्ट वन में डिस्कस करेंगे, बाकी क्वेश्चंस को हम इसी के ही नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखें जरा। तो क्वेश्चन नंबर वन बोल रहा है कि two coherent sources produces wave of different intensities which interference. ठीक है कि हमारे पास दो डिफरेंट डिफरेंट इंटेंसिटीज के कोहेरेंट सोर्स की वेव हैं जो इंटरफेरेंस कर रही हैं। After interference the ratio of maximum intensity to the minimum intensity is 16, then the intensity of waves are in the ratio. Clear है क्या? ठीक है कि भाई हमसे बोला है कि ये जो वेव्स की जो इंटेंसिटी का रेशियो ना I one ratio I two, ठीक है, ये हमें फाइंड करना है। और क्या दे रखा है कि इंटरफेरेंस में जो मैक्सिमम इंटेंसिटी हमें मिली है और जो मिनिमम इंटेंसिटी मिली है इसका हमें रेशो दे रखा है 16। तो देखो मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलती है जब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है तो उसकी वैल्यू हमारे पास आती है under root I one plus under root I two का होल स्क्वायर, और मिनिमम इंटेंसिटी हमें मिलती है under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। ये रेशो हमें 16 दे रखा है और हमें I one by I two पूछा है। तो इसको जरा मैं सिंप्लीफाई कर देता हूं, रूट आई टू से डिवाइड कर दूं तो ये बन जाएगा I one by I two का अंडर रूट प्लस वन का whole square upon under root I one by I two minus one का होल स्क्वायर इक्वल टू 16। हमें root I one by I two find करना है, ठीक है, तो रूट आई हमें I one by I two find करना है, ठीक है, तो इसको मैं नाम देता हूँ root I one by I two को एक्स, हम एक्स स्क्वायर निकाल देंगे, ठीक है, तो इसको दोनों तरफ रूट ले लो तो x plus one upon x minus one की वैल्यू आ गई फोर। क्लियर है कि यहाँ से सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास x plus one equal to four x minus four, तो five equal to three x, x की वैल्यू आ गई हमारे पास फाइव बाई थ्री, ये वैल्यू आ चुकी है root I one by I two की। तो यहाँ से I one by I two की वैल्यू क्या हो जाएगी, स्क्वायर कर देंगे तो twenty five by nine, fourth option जो है इनकी इंटेंसिटीज के रेशो के लिए करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू।
क्वेश्चन नंबर टू देखें जरा क्या बोला। क्वेश्चन नंबर टू जो है वो यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से लिया गया है, वेव ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है। बोला in a Young's double slit experiment the slits are placed point three two zero M M apart. मतलब ये हमारे पास अगर यंग्स के एक्सपेरिमेंट की स्लिट्स हो गई तो इनके बीच का जो ये सेपरेशन है ना स्मॉल डी, इसकी वैल्यू हमें दे रखी है thirty two into ten to the power minus five metre. मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया उसे, क्लियर। और साथ में जो वेवलेंथ यूज की है एक्सपेरिमेंट के, के दौरान वो भी हमें दे रखी है 500 नैनोमीटर। तो बोला है the total number of bright fringes that are observed in the angular range from minus thirty to plus thirty, कि भाई यहां से इसके सेंटर से स्क्रीन काफी डिस्टेंस पर है, ठीक है, यहां से ये एंगल प्लस थर्टी और माइनस थर्टी के बीच में इस रेंज में, इस पूरे के पूरे रीजन में हमें कितने मैक्सिमा मिल रहे हैं ये हमसे यहां पर पूछा है। क्लियर है क्या? ठीक है भाई। तो देखो ये अगर थीटा है, ये अगर डी है, तो हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, पाथ डिफरेंस निकाल सकते हैं इसके लिए इजीली, ठीक है, कि भाई ये स्लिट, एक स्लिट ये यहां से, ठीक है, ये हो गया इनका सेंटर। अब स्टैंडर्ड कंडीशन अगर मानूं तो इनके बीच का सेपरेशन बहुत कम होगा, ये डिस्टेंस बहुत ज्यादा होगी, तो ये थीटा, क्लियर, यहां से इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो तो ये भी थीटा हो जाएगा, तो ये पाथ डिफरेंस ये डी दे रखा है तो ये आ जाएगा डी साइन थीटा। तो डेल्टा एक्स की वैल्यू क्या आ गई, डी साइन थीटा, क्लियर। हम इस 30 डिग्री के एंगल पे यहाँ पे जो मैक्सिमम बन रहा है उसका ऑर्डर मान लेते हैं एनथ ऑर्डर का है, तो ये हो जाएगा एन लैम्डा, क्लियर। अब एन की वैल्यू आती है, हमें पता लग जाएगा कि ये सेंट्रल मैक्सिमा से ऊपर इस रीजन में कितने मैक्सिमा बने हैं, क्लियर। इतने ही ऊपर बने इतने ही नीचे बन जाएंगे, प्लस एक सेंट्रल मैक्सिमा हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ मैक्सिमा आ जाएंगे, क्लियर। तो सॉल्व करते हैं जरा इसे, ठीक है, देखें जरा, हाँ भाई, तो D delta x equal to D sine theta equal to N lambda दे रखा है, तो डी की वैल्यू हमें दी है thirty two into ten to the power minus five metre, theta thirty दे रखा है तो साइन थर्टी की वैल्यू हाफ हो जाएगी, एन लैम्डा की वैल्यू फाइव हंड्रेड नैनोमीटर है तो five into ten to the power minus seven metre हो जाएगी। तो यहाँ से एन की वैल्यू फाइंड करते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास कितना, sixteen by five into ten to the power two equal to N. तो ये वैल्यू आ गई, यहाँ से इसको डिवाइड करते हैं जरा तो थ्री पॉइंट, ये वैल्यू आ गई हमारे पास थ्री पॉइंट टू, तो एन की वैल्यू आ गई थ्री ट्वेंटी। मतलब ये जो सेंट्रल मैक्सिमा है यहाँ इससे ऊपर, इससे ऊपर इस थर्टी डिग्री के एंगल के बीच में यहाँ थ्री ट्वेंटी बनेंगे, सिमेट्री से नीचे भी थ्री ट्वेंटी बन जाएंगे, प्लस एक सेंट्रल मैक्सिमा है ही, तो टोटल नंबर ऑफ मैक्सिमा आ जाएंगे इंटू टू प्लस वन, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास सिक्स फोर्टी वन। क्लियर है क्या? तो इसमें माइनस थर्टी से प्लस थर्टी के बीच में टोटल सिक्स फोर्टी वन मैक्सिमा बनने वाले हैं। क्लियर है क्या? तो ऑप्शन मैच करते हैं जरा, तो 641 थर्ड ऑप्शन जो है वो जो हमारे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास एटॉमिक Physics का क्वेश्चन है। बोला है इसमें in an electron microscope the resolution can be achieved each of is of the order of the wavelength of electrons used to resolve a width of this meter. Clear है क्या? The minimum electron, electron energy required is close to, ठीक है भाई, कि भाई जो हम रिजोल्यूशन कर रहे हैं ना उसमें जो वेवलेंथ हमने काम में ली है वो उसकी रिजोल्यूशन लिमिट के ही आसपास है, मतलब वेवलेंथ जो है वो इसी ऑर्डर के आसपास होगी। तो बोला है कि कितनी एनर्जी का मुझे यहाँ पर इलेक्ट्रॉन यूज में लेना चाहिए, अप्रॉक्स वैल्यू पूछी है। तो देखो किसी भी इलेक्ट्रॉन को जब हम we volt से एक्सेलरेट करते हैं तो उसकी एनर्जी, उसके करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ आती है हमारे पास 12.27 अपॉन अंडर रूट वी वोल्ट में एंगस्ट्रॉम। क्लियर है क्या? अब हमें जनरली we पता होता है, लैम्बडा निकालते हैं, यहाँ लैम्बडा दे रखा है, वी निकाल लेंगे इजीली। क्लियर? तो लैम्बडा की वैल्यू रख दो, एंगस्ट्रॉम में कितनी हो जाएगी 7.5 point five into ten to the power minus two. यहाँ से सॉल्व करो तो वोल्टेज की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 26.7 किलो वोल्ट। इतना तो वोल्टेज आ गया। क्लियर? एनर्जी कितनी हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन को जब इतने वोल्ट से एक्सेलरेट करेंगे तो इतनी ही हमारे पास 26.7 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी हो जाएगी। मतलब इलेक्ट्रॉन को हमें अप्रोक्स इतनी एनर्जी से एक्सेलरेट कराना पड़ेगा। तो इसके आसपास आंसर हमारे पास 25 है, तो फोर्थ जो है वो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन में भी हमसे, अ, क्वेश्चन में भी हमसे यही पूछा है कि नियरेस्ट वैल्यू बतानी है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जरा। क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर देखें जरा। फोर में बोला है consider a Young double slit experiment as shown in the figure, what should be the slit separation small d in terms of wavelength lambda such that the first minima occurs directly in front of slit S1। Clear है क्या कि भाई यहां हमें फर्स्ट मिनिमा बनाना है। तो यहां पर देखो सेंट्रल पे अगर बात करें तो मैक्सिमा बनता है, central maxima path difference zero. इसी के जस्ट ऊपर जब फर्स्ट मिनिमा आएगा तो उसके लिए पाथ डिफरेंस की वैल्यू होनी चाहिए लैम्बडा बाई टू। तो ज्योमेट्री लगा के पाथ डिफरेंस निकालते हैं। तो देखो यहां से जो वेव चलेगी वो कितना चलेगी, इन स्क्रीन की स्लिट से डिस्टेंस के बराबर, मतलब टू डी चल जाएगी। यहां से जो चलेगी वो इतना चलेगी, कितना, ये हाइपोटेनियस, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट टू डी का होल स्क्वायर, मतलब four D square plus D square. Just Pythagoras लगाया है मैंने। क्लियर? तो पाथ डिफरेंस जो आएगा एस वन एस टू के बीच में वो आ जाएगा हमारे पास under root four D square plus D square. तो इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ यहीं। तो पाथ डिफरेंस आ जाएगा under root five D square minus two D, और ये वैल्यू हमारे पास लैम्बडा बाई टू के इक्वल होना चाहिए। डी की वैल्यू यहां से इजीली कैलकुलेट की जा सकती है। तो देखें जरा, तो सॉल्व करते हैं जरा इसे। तो ये आ जाएगा under root five D square equal to, इसको उधर लेके चले जाओ तो two D plus lambda by two, दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं तो five D square equal to four D square plus lambda square by four plus two d lambda, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास d square minus two d lambda minus lambda square by four. थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं तो four d square minus eight d lambda minus lambda square equal to G. तो ये डी में हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गई, इजीली इसको सॉल्व करके डी की हमारे पास वैल्यू फाइंड की जा सकती है। तो सीधा आचार्य से बोल सकते हैं डी की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास eight lambda plus minus under root B square minus four A C तो plus sixteen lambda square upon eight, ठीक है। तो यहाँ से डी की वैल्यू आ गई हमारे पास एट लैम्डा प्लस माइनस ये वैल्यू हो जाएगी हमारे पास sixteen plus sixty four plus sixteen, ये हो जाएगा एटी, तो under root eighty lambda square by eight, ठीक है। तो डी की वैल्यू थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं इसे, जस्ट कैलकुलेशन है और कुछ नहीं बचा इसमें, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई डी की वैल्यू एट लैम्डा प्लस माइनस, तो हमें साफ साफ दिख रहा है कि ये जो वैल्यू है वो ज़्यादा है तो नेगेटिव में तो डी आएगा नहीं, तो प्लस वाला लेंगे केवल। एटीन को एटी को हम लिख सकते हैं सिक्सटीन इंटू फाइव, तो ये आ जाएगा four lambda root five by eight. तो ये वैल्यू आ गई डी की हमारे पास two plus root five by two lambda, clear, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं जरा, ऑप्शन जो हमें दे रखे हैं वो रूट फाइव माइनस टू की फॉर्म में दे रखे हैं, तो इसको जरा मैं रीअरेंज कर देता हूं फिर से एक बार और इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो रूट फाइव माइनस टू से, रूट फाइव माइनस टू से, तो डी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास root five A square minus A plus B into A minus B का फॉर्मूला बन गया, तो, तो फाइव माइनस फोर तो ये बन जाएगा lambda upon two root five minus two. तो इतना जो है हमें उनके बीच में सेपरेशन रखना पड़ेगा। क्लियर है क्या? ऑप्शन मैच करते हैं जरा। तो ऐसा ऑप्शन जो हमें दे रखा है कि lambda upon two root five minus two, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो हमारे पास करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव में बोला in a Young double slit experiment the path difference at a certain point on the screen between two inferring interfering wave is one by eighth of wavelength. मतलब पाथ डिफरेंस जो है दोनों वेव्स का वो हमें दे रखा है L lambda by eight. Clear है क्या? तो इसके करस्पॉन्डिंग जो फेज डिफरेंस आएगा वो आएगा two pi by lambda into path difference. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास पाई बाई फोर, मतलब फोर्टी फाइव डिग्री। तो बोला है the ratio of intensity at this point to that at centre of the bright fringe, मतलब इस पॉइंट पर इंटेंसिटी और सेंटर पर इंटेंसिटी मतलब मैक्सिमम इंटेंसिटी का रेशियो पूछा है। तो देखो इंटेंसिटी जो लिखी जाती है किसी भी जनरल पॉइंट पे वो हम लिख सकते हैं root I one plus root I two plus, sorry ये हम लिख सकते हैं I one plus I two plus two root I one I two का two root I one I two cos phi. ये होती है हमारे पास किसी भी पॉइंट पे इंटेंसिटी। अब यहाँ कुछ नहीं बोला है बाकी स्लिट्स के बारे में, तो स्टैंडर्ड जो हमारे पास वाई डी एस ई में सेटअप होता है वो हम लेंगे, दोनों स्लिट्स की इंटेंसिटी सेम मान के हम रेशो निकाल लेंगे। क्लियर है क्या? तो मैक्सिमम इंटेंसिटी जो होती है हमारे पास, अगर मैं I one I to को सेम ले लूँ, clear, I one I two को अगर मैं आई नॉट के इक्वल ले लूँ तो मैक्सिमम जो इंटेंसिटी आती है हमारे पास वो आती है फोर आई नॉट. तो हमें इस पॉइंट पर इंटेंसिटी और फोर आई नॉट का रेशो पूछा है, तो निकालते हैं जरा। तो यहाँ से आई की वैल्यू आ जाएगी I naught plus I naught two root I naught I naught, तो two I naught plus two I naught cos phi मतलब कॉस फोर्टी फाइव, तो ये वैल्यू आ जाएगी वन बाई रूट टू। तो ये आ गया हमारे पास two I naught one plus one by root two. ये तो इंटेंसिटी आई है, इसका मैक्सिमम से रेशो निकालना तो फोर आई नॉट से डिवाइड कर दो, तो हम कह सकते हैं यहाँ से आई अपॉन आई मैक्स ये आ जाएगा वन बाई टू, क्योंकि टू आई को फोर आई से डिवाइड करें तो one by two, one plus one by root two, one by root two की वैल्यू पॉइंट सेवन, तो ये आ गया one point seven by two, तो ये वैल्यू आएगी हमारे पास जीरो पॉइंट एट फाइव। तो जो रेशो है उसकी इंटेंसिटी और मैक्सिमम इंटेंसिटी का वो आएगा पॉइंट एट फाइव। तो हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें जरा। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो क्या बोल रहा है हमारे पास, in a Young double slit experiment green light five zero five three zero three angstrom falls on a double slit having a separation of 19.44 micrometer and a width of 4.05 micrometer. The number of bright fringes between the first and the second diffraction minima is. ठीक है, समझ जरा क्वेश्चन क्या है कि यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में हमने क्या किया, ग्रीन लाइट जो वो इतने लैम्बडा की काम में ली है, ठीक है, जो कि एक डबल स्लिट हैविंग सेपरेशन, कि ये डबल स्लिट के बीच का सेपरेशन दे रखा है हमें डी 19.44 माइक्रोमीटर, तो 19.44 into ten to the power minus six metre. Clear है क्या? ठीक है। And a width of 4.05 metre, इनके बीच की जो विड्थ है, फिर स्लिट की जो विड्थ है ए, वो हमें दे रखी है 4.05 into ten to the power minus six metre. तो बोला है the number of bright fringes between the first and second diffraction minima. तो देखो अगर मैं एक स्लिट का अगर मैं मिनिमा बनाऊं तो देखो यहां पर तो बन गया मैक्सिमा, फर्स्ट मिनिमा यहां आएगा, क्लियर, कितने पर, delta x equal to हमारे पास लैम्बडा पर। सेकंड मिनिमा आएगा हमारे पास delta x equal to two lambda पर। इसने क्या पूछा है कि भाई the number of bright fringes between first and second minima, मतलब फर्स्ट मिनिमा और सेकंड मिनिमा यहां इसके बीच में वाईडीएससी के कितने मैक्सिमा बनेंगे ये पूछा है। तो ये क्या है हमारे पास, ये है हमारे पास, देखो अगर डिस्टेंस की बात करूं तो ये डिस्टेंस डिफ्रैक्शन पैटर्न में होती है हमारे पास lambda D by A, clear, first minima के करस्पॉन्डिंग। सेकंड मिनिमा के करस्पॉन्डिंग हो जाएगी two lambda D by A, तो इनके बीच का सेपरेशन तो आ गया हमारे पास lambda D by A, clear. ये तो आ गया हमारे पास डिफ्रैक्शन में। अब इस डिफ्रैक्शन में अगर मैं इंटरफेरेंस की जो फ्रिंज विड्थ है लैम्बडा डी बाई डी, इसका डिवाइड कर दूं तो टोटल नंबर ऑफ हमें मैक्सिमम मिल जाएंगे जो इसमें बने होंगे, यही इसने पूछा है। तो देखो डी से डी गया, लैम्बडा से लैम्बडा गया, ये वैल्यू आ गई हमारे पास डी बाई स्मॉल ए, ठीक है, डी बाई स्मॉल ए। तो यहाँ वैल्यू रखते हैं, डी की वैल्यू हमें दे रखी है 19.44 माइक्रोमीटर, ए की वैल्यू हमें दे रखी है 4.05 माइक्रोमीटर, तो डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 5, तो 5 मैक्सिमा जो हैं इस रीजन में बने होंगे। क्लियर है क्या? तो क्वेश्चन नंबर 7 देखें जरा, क्या बोला है इसमें, in an interference experiment the ratio of amplitude of coherent waves is A1 by A2 equal to 1 ratio 3. The ratio of maximum and minimum intensity of fringe will be. तो देखो इंटेंसिटी जो होती है एक वेव की वो हमारे पास उसके एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है, I proportional to A square. तो हमें अगर इनके एम्पलीट्यूड का रेशो दे रखा है तो इंटेंसिटी का रेशो निकालने के लिए हम सीधा सीधा सा रिलेशन काम में ले सकते हैं, आई प्रोपोर्शनल ए स्क्वायर। तो यहाँ से I one by I two का रेशो आ जाएगा हमारे पास वन रेशो नाइन। तो अभी अभी हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया था इसी सीरीज में, तो I max by I minimum का हमारे पास रेशो क्या आता है, ये आता है under root I one by I two plus one upon under root I one by I two minus one का होल स्क्वायर। वैल्यू रख दो तो I one by I two हमारे पास one ratio one ratio nine, root रखोगे तो वन रेशो थ्री थ्री आ जाएगा, तो one ratio three plus one upon one ratio three minus one का होल स्क्वायर। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास फोर बाई माइनस टू का होल स्क्वायर। होल स्क्वायर करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फोर रेशो वन। तो हमारे पास जो इनका मैक्सिमम और मिनिमम का रेशो आ जाएगा वो फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। क्लियर है क्या? तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 देखें जरा, क्या बोला है इसमें। The figure shows a Young's double slit experiment setup. It is observed that when a thin transparent sheet of thickness T and refractive index mu is put in front of one of the slits, then the central maxima gets shifted by a distance equal to n fringe width, means n beta. If the wavelength of the light is u lambda, then T will be. कि ये हमने ले लिया एक YDSE setup, जिनके स्लिट्स के बीच का सेपरेशन है ये ए, स्क्रीन से डिस्टेंस है डी, ठीक है। किसी जनरल पोजीशन के लिए अगर बात करूं तो नॉर्मल कंडीशन में अगर देखो तो यहां से मान लो अगर ये एक्स वन चला, इधर से अगर ये एक्स टू चला, तो path difference x two minus x one लिखा जाता है ए साइन थीटा, ठीक है। लेकिन अब क्या किया है, अब हमने यहां पर एक स्लिट के आगे यहां कहीं एक टी थिकनेस और म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की एक स्लैब इंसर्ट कर दी है, जिसकी वजह से एक एडिशनल पाथ डिफरेंस आता है। स्लैब की वजह से जो पाथ डिफरेंस आता है उसकी वैल्यू हो जाती है हमारे पास T into mu minus one, इतना पाथ डिफरेंस स्लैब की वजह से और आता है। क्लियर? ठीक है भाई। तो अब अगर मैं बात करूं तो अब अगर पाथ डिफरेंस देखा जाए तो देखो फर्स्ट वाले जो सोर्स से जो वेव चली है वो चलेगी एक्स वन प्लस इतना पाथ डिफरेंस, नीचे से चलेगी एक्स टू, तो अब नया पाथ डिफरेंस जो आएगा स्लैब इंसर्ट करने के बाद वो आएगा x two minus x one plus T into mu minus one. और इस जगह पर यहां कहीं एन बीटा हाइट पर क्या बना है सेंट्रल मैक्सिमम, मतलब ये पाथ डिफरेंस होना चाहिए जीरो, ठीक है। तो यहां से आ गया x two minus x one equal to T into mu minus one, x two minus x one A sine theta के इक्वल है, तो यहां से टी की वैल्यू आ गई A sine theta upon mu minus one. अब इस सेंट्रल मैक्सिमा के करस्पॉन्डिंग में साइन थीटा यहां से निकालता हूं तो देखना कि ये हमारा थीटा है, ये है डी, ये हमें हाइट दे रखी है एन बीटा के इक्वल, तो यहां से देखो तो tan theta equal to approximately theta equal to approximately sine theta लिया जा सकता है वाई डी एस सी की स्टैंडर्ड कंडीशंस के लिए। तो यहाँ से साइन थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास एन बीटा मतलब N lambda D by A upon D, तो ये वैल्यू आ गई एन लैम्डा अपॉन ए, ये वैल्यू यहाँ पुट कर दो तो ये आ जाएगा हमारे पास A upon mu minus one, sine theta की value N lambda upon A, तो इससे ये गया। तो यहाँ पर टी थिकनेस की स्लैब इंसर्ट करने से ये अगर फिर सेंट्रल मैक्सिमा जो है वो एन बीटा शिफ्ट होता है तो इस टी की वैल्यू आ गई हमारे पास N lambda upon mu minus one. Clear है क्या? तो करेक्ट ऑप्शन की अगर बात करें क्वेश्चन में तो देखें जरा, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारे पास करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा N lambda upon mu minus one. Next question की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन।
क्वेश्चन नंबर 9 में क्या बोला देखना जरा। बोला है diameter of the objective lens of a telescope is 250 centimetre. Diameter हमें दे दिया 250 सेंटीमीटर मतलब 2.5 metre. For light of wavelength 600 nanometer coming from a distant object, the limit of resolution of the telescope is close to. तो देखो रिजोल्यूशन लिमिट जो होती है, एंगुलर रिजोल्यूशन लिमिट जो आती है टेलीस्कोप के लिए, वो आती है हमारे पास 1.22 लैम्बडा अपॉन अपर्चर, ठीक है, डायमीटर ऑफ द अपर्चर, ये आती है रेडियन में। अब वैल्यू पुट करो आंसर पाओ, तो 1.22 लैम्बडा की वैल्यू हमें दी है 600 नैनोमीटर, मतलब 6 into ten to the power minus seven upon D की वैल्यू दे रखी है हमें 2.5, तो इसको मैं लिख सकता हूँ फाइव बाई टू, ठीक, ठीक है भाई। तो 2 जाएगा ऊपर, इसको ऐसा करते हैं ऊपर नीचे 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये बन गया 10, ये ऊपर बन जाएगा 4, तो ये वैल्यू आएगी 1.22 इंटू सिक्स इंटू, ठीक है, six into four into ten to the power minus eight. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास, देखो कितनी, ये आ जाएगा seven point three two into four, further solve करेंगे, पावर चली रही है, two point twenty nine point two eight into ten to the power eight metre, या इसको लिख सकते हैं हम two point nine into ten to the power minus seven metre. तो इसकी वैल्यू देखें जरा क्या है, तो अप्रॉक्स वैल्यू पूछिए तो ये approx value two point nine into ten to the power minus seven, या हम बोल सकते हैं three into ten to the power minus seven radian जो है इसकी रिजोल्यूशन लिमिट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 देखें जरा। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या बोला है हमसे, बोला in a Young double slit experiment the ratio of the slit width is four ratio one, the ratio of intensity of maxima to minima close to the central fringe on the screen will be. Clear है क्या कि भाई स्लिट्स की विड्थ का रेशो दे रखा है, तो देखो वाईडीएससी में जितनी चौड़ाई की जो स्लिट होगी उतना ही ज्यादा उसकी इंटेंसिटी आएगी, तो स्लिट की जो विड्थ है वो इंटेंसिटी के प्रोपोर्शनल होती है। तो जो हमारे पास स्लिट का रेशो है भाई इंटेंसिटी का रेशो आ गया, तो यहाँ से I one ratio I two की वैल्यू हमारे पास आ गई फोर रेशो वन। तो पूछा है इसने कि हमारे पास मैक्सिमम और मिनिमम का रेशो कितना आ जाएगा, तो देखो इस पे बहुत क्वेश्चन बनते हैं वाईडीएससी में मैक्सिमम मिनिमम इंटेंसिटी के रेशो पे। तो हम ये बोल सकते हैं हो जाएगा under root I one by I two plus one upon under root I one minus I two का होल स्क्वायर, तो ये आ गया टू प्लस वन थ्री का उसका नाइन, ये आ जाएगा टू माइनस वन, तो nine ratio one correct answer आ जाएगा हमारे पास first option. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 देखें।
क्वेश्चन नंबर 11 में क्या बोला है, बोला है the value of numerical aperture of the objective lens of a microscope is 1.25 if light of wavelength 5000 angstrom is used the minimum separation between two point. Basically ये भी रिजोल्यूशन लिमिट पर क्वेश्चन है जो कि हमारे पास माइक्रोस्कोप के लिए की जाती है। तो माइक्रोस्कोप के लिए रिजोल्यूशन लिमिट की वैल्यू होती है हमारे पास d equal to 1.22 lambda upon 2 mu sine theta where mu is the refractive index of the medium. इस चीज को, इस चीज को म्यू साइन थीटा को हम कहते हैं यहां पर न्यूमेरिकल अपर्चर। क्लियर? इसकी वैल्यू हमें दे रखी है कितनी, 1.225। प्योरली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, बस फॉर्मूला याद नहीं है तो क्वेश्चन नहीं होगा ये। तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, देखो कितनी, ये आ जाएगी हमारे पास 0.66, 0.61, ये वैल्यू आ जाएगी 0.61 इंटू लैम्डा, लैम्डा की वैल्यू है 5000 एंगस्ट्रॉम, मतलब 5 into ten to the power minus seven metre upon sine theta, two mu sine theta मतलब न्यूमेरिकल अपर्चर, तो ये वैल्यू दे रखी है हमें 1.25। अब सॉल्व कर लो, ये आ गई हमारे पास रिवॉल्यूशन लिमिट, जिसमें हम वो मिनिमम डिस्टेंस जिसको हम रिजॉल्व करके देख सकते हैं। तो 5 से ये पॉइंट से तो पॉइंट गया, 5 से ये जाएगा हमारे पास 25 टाइम्स, ऊपर नीचे 2 से मल्टीपल कर दो इसको, तो ये बन जाएगा 122, ये बन गया 50, तो ये वैल्यू आ गई 122 by 50 into ten to the power minus seven. तो यहाँ पर पॉइंट लगा, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 2.44 into ten to the power minus seven metre, या बोल दो zero point two four into ten to the power minus six metre, या बोल दो पॉइंट टू फोर माइक्रोमीटर। तो थर्ड ऑप्शन जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 देखें जरा। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या बोला है हमारे पास, बोला in a Young double slit experiment when a thin film of thickness T having refractive index mu is introduced in front of the one of the slit, the maxima at the center of the fringe pattern shifts by one fringe width. देखो अभी अभी क्वेश्चन किया था इस तरह का कि हमारे पास ये हमारे पास एक वाइड ऐसी पैटर्न है, यहाँ पर टी थिकनेस की म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की हमने एक स्लैब इंसर्ट की जिसकी वजह से जो मैक्सिमा है वो एन बीटा खिसक गया, तो वहां हमारे पास टी की वैल्यू आई थी lambda n lambda upon mu minus one. अब इसने बोला है कि एन की बजाय एक फ्रिंज पैटर्न से खिसका है हमारे पास, तो एन की वैल्यू 1 रख दो, ये टी की value lambda upon mu minus one, second answer हो जाएगा इसका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जरा क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ।
हाँ भाई, तो क्वेश्चन नंबर 13 में हमसे बोला है a system of three polaroid polarizers P1, P2, P3 is set up such that the such that the path axis of P3 is crossed with respect to that of P1। मतलब ये पास एक्सिस है हमारे पास P1 और इससे क्रॉस पोजीशन में 90 डिग्री पर है हमारे पास P3, ठीक है। The path axis of P2 is inclined at 60 degree to the path axis of P3। तो यहां पर हमारे पास ये P2 जो है वो P1 से तो बना रहा है 60 और इधर से बना रहा है 30, ठीक है। When a beam of unpolarized light of intensity I naught is incident on P1, यहां पर I naught की इंटेंसिटी आई है तो बोला है इसने the intensity of light transmitted by three polarizers of light transmitted by the three polarizers is I, then the ratio of I naught upon I, कि भाई इन तीनों से निकल के जो इंटेंसिटी गई है ना वो हमारे पास I पहुंची है, तो I naught upon I का रेशो इसने पूछा है, ठीक है भाई। तो देखना, तो देखो जब भी एक पोलरॉइड है हमारे पास ये, यहां से अगर आई नॉट इंटेंसिटी आती है तो एक से पास होने के बाद वो I naught two by I naught by two हो जाती है। एक और पोलरॉइड जो इससे थीटा इंक्लाइन हो रखा होता है उससे पास होने पर ये I naught by two cos square theta factor हो जाता है। एक और हमारे पास जो इससे इसको थीटा वन नाम दे दूं, जो इन दोनों के बीच का अगर एंगल थीटा टू है तो इससे पास होने वाली इंटेंसिटी हो जाएगी हमारे पास I intensity I naught by two cos square theta one into cos square theta two. और थीटा वन थीटा टू की वैल्यू हमें दे रखी है, ये है हमारे पास इनसे निकलने वाली इंटेंसिटी आई। क्लियर। तो यहां से अगर तुम देखोगे तो आई नॉट अपॉन आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, आई नॉट अपॉन आई की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास two upon cos square theta one cos square theta two. अब ये वैल्यू निकालनी है, थीटा वन थीटा टू हमको पता ही है सिक्सटी और थर्टी डिग्री, तो इजीली सॉल्व कर सकते हैं हम इसे। वैल्यू रखते हैं जरा इसमें देखें, तो two upon cos square theta one, तो पहले एंगल था सिक्सटी, कॉस सिक्सटी मतलब हाफ, उसका भी स्क्वायर तो वन बाई फोर। उसके बाद कॉस स्क्वायर थीटा टू तो वो बना था थर्टी, तो कॉस थर्टी मतलब रूट थ्री बाई टू, उसका भी स्क्वायर तो ये आ जाएगा थ्री बाई फोर। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास sixteen thirty two by three, तो ये वैल्यू आ जाएगी ten point six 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 six, मतलब फर्स्ट ऑप्शन जो है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखें जरा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या बोला है हमसे, बोला है visible light of wavelength 600 into ten to the power minus eight centimetre falls normal on a single slit and produces a diffraction pattern. It is found that the second diffraction minima is at 60 degree from the central maxima. If the first minima is produced at theta 1 then theta 1 is close to. समझने जरा क्या कहानी है कि ये हमारे पास एक डिफ्रैक्शन पैटर्न की बात कर रहा है कि ये एक स्लिट है हमारे पास जिसमें लैम्बडा जो काम में लिया है उसकी वैल्यू है six into ten to the power, इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस टेन, तो six into ten to the power minus seven metre, ठीक है। नॉर्मली इस पे स्ट्राइक किया है और क्या बोला है, Produces a diffraction pattern, it is, it is found that the second diffraction minima is at 60 degree. कि यहां से जो सेकंड मिनिमा जो बना है ना वो बना है 60 डिग्री पर। Clear? From the central maxima. If the first minima is produced at theta 1, कि भाई फर्स्ट मिनिमा जो बना है वो थीटा 1 पे बना है, तो थीटा 1 की अप्रॉक्स वैल्यू यहां पर पूछी गई है। ठीक है, तो देखो मैक्सिमा जो बनता है डिफ्रैक्शन में, फर्स्ट मैक्सिमा बनता है हमारे पास लैम्बडा पाथ डिफरेंस पे, सेकंड मैक्सिमा बनता है हमारे पास टू लैम्बडा पाथ डिफरेंस पे। पाथ डिफरेंस की वैल्यू भाई ए साइन थीटा, तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर सेकंड मैक्सिमा के करस्पॉन्डिंग ए साइन थीटा की वैल्यू देखिए 60 डिग्री, तो सिक्सटी साइन 60 की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास रूट थ्री बाई टू। तो यहाँ से एक तो हमें ए की वैल्यू पता लग चुकी है, ए की वैल्यू आ गई हमारे पास, इसको ऐसे रहने देते हैं। इसके करस्पॉन्डिंग अगर बात करें तो इसके करस्पॉन्डिंग लिख सकते हैं lambda equal to A sine theta one, दोनों को डिवाइड कर दो तो ये बन जाएगा two equal to root three by two sine theta one. तो यहाँ से साइन थीटा वन की हमारे पास वैल्यू आ गई रूट थ्री बाई फोर। ठीक है, तो ये वैल्यू अगर ध्यान से देखो तो कितना आ गया साइन थीटा वन, ये आ गया हमारे पास रूट थ्री मतलब one point seven three two upon four, तो ये आएगा zero point four four three के अराउंड। ठीक है, तो देखो साइन थर्टी की वैल्यू होती है हमारे पास पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव से थोड़ा सा कम आई है, मतलब ये वैल्यू जो है जो थर्टी से हमें थोड़ा सा कम मिलने वाली है, तो थर्टी से थोड़ा सा कम जो आंसर जो है हमारे पास वो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका। क्लियर? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ चलते हैं। देखें जरा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या बोला है हमसे, a polarizer analyzer set is adjusted such that the intensity of light coming out of the analyzer is just 10% of the original intensity. ठीक है भाई, assuming that the polarizer analyzer set does not absorb any light, the angle by which the analyzer need to be rotated further to reduce the output intensity to be zero. Clear? कहानी क्या समझना कि ये हमारे पास पोलराइजर एनालाइजर है जिसके बीच में है एंगल थीटा। ठीक है, यहां से आई इंटेंसिटी आई, ठीक है, आई आई, तो यहां से पास होने वाली हो जाएगी I naught by two cos square theta. इसने क्या बोला है कि जो इंटेंसिटी इससे आउट I है वो ओरिजिनल की कितनी है, मात्र टेन परसेंट। तो ये जो है वो आने वाली इंटेंसिटी का कितना है, टेन परसेंट। ठीक है भाई, तो इसको सॉल्व करते जरा, तो ये आई नॉट से आई नॉट गया, कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास one upon फाइव, तो कॉस थीटा की वैल्यू आ गई यहाँ से वन अपॉन रूट फाइव, तो यहाँ से थीटा की वैल्यू हो जाएगी ये अप्रॉक्स 63.4 डिग्री के अराउंड, ठीक है। मतलब इनिशियली जो इनके बीच का एंगल है वो 63.4 है। अब इसने क्या बोला है, the angle by which the analyser need to be rotated further to reduce the output intensity to be zero, कि भाई इसको आउटपुट को क्या बनाना है, जीरो बनाना। तो देखो थीटा कितना हो जाना चाहिए इनके बीच में, 90 हो जाना चाहिए। अब ये 63.4, तो और कितना और रोटेट करे, करना पड़ेगा, तो 90 में से इसको सब्ट्रैक्ट कर दो, तो 90 माइनस 63.4 जो है सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो वैल्यू आ जाएगी 6, ये हो जाएगा 4 6 7, तो 26.2 डिग्री के अराउंड इसे फर्दर और रोटेट करना पड़ेगा। तो ऐसा कोई ऑप्शन में नहीं है, तो इसका नियरेस्ट पॉसिबल जो आंसर है वो हम 18 दे देंगे। क्यों? क्योंकि और अगर एंगल को बढ़ाते जाओगे तो इस एंगल के आसपास पहुंचते पहुंचते इंटेंसिटी बहुत कम हो जाएगी, लगभग जीरो तक ही पहुंच जाएगी। क्लियर? बाकी इसमें करेक्ट ऑप्शन जो है 26.6 है, ये वैसे देना चाहिए था इस ऑप्शन में, बट नहीं दे रखा है, तो नियरेस्ट जो आंसर है वो यहाँ पर मान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 16 बोला in a Young's double slit experiment the separation between the slits is 0.15 mm, ठीक है। In the experiment a source of light of wavelength 589 nanometer is used and the interference pattern is observed on the screen kept 1.5 meter away. The separation between the successive bright fringes, मतलब फ्रिंज विड्थ इसमें पूछी है, तो बीटा की वैल्यू जो है हमारे पास हो जाएगी, बीटा की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, बीटा का फॉर्मूला है lambda D by D. Lambda की वैल्यू हमें दे रखी है 589 into ten to the power minus nine metre, ठीक है। डी की वैल्यू हमें दे रखी है डिस्टेंस दोनों के बीच की वो है 1.5, मतलब थ्री बाई टू मीटर, और उनके बीच का जो सेपरेशन है स्लिट्स के बीच का वो दे रखा है हमें 15.15 एम एम, मतलब 15 into ten to the power minus five metre. Solve करते हैं जरा इसे, तो देखो 3 से ये गया 5 टाइम्स 5 इंटू टेन ये हो जाएगा माइनस फोर, माइनस फोर से ये बच जाएगा हमारे पास माइनस फाइव, तो five point eight nine into ten to the power minus three metre, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ five point nine M M first option जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 देखें जरा। क्वेश्चन नंबर 16 में क्या बोला है हमसे, बोला है the aperture diameter of a telescope is 5 metre, the separation between the moon and the earth is 4 into ten to the power 5 kilometre with light of wavelength of 550 angstrom and the minimum separation between objects on the surface of moon so that they can they are just resolved is. तो बेसिकली क्या है हमारे पास ये टेलीस्कोप की रिजॉल्विंग पावर पर हमारे पास क्वेश्चन है, क्लियर। तो टेलीस्कोप के लिए अगर रिजॉल्विंग पावर अगर लिखी जाए तो उसकी वैल्यू होती है हमारे पास theta equal to 1.22 lambda upon D. एक मिनट जरा क्या बोला इसने, the aperture diameter, ठीक है, ठीक है, ये होती है हमारे पास उसके लिए एंगुलर रिजोल्विंग पावर। अब तो देखना हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है कितनी मिनिमम सेपरेशन को ये क्या कर सकता है, रिजोल्व कर सकता है। तो ये मैं मान लेता हूँ मिनिमम सेपरेशन जो वो है वो है हमारे पास डी, और ये जो हम यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हैं टेलीस्कोप को वो उसकी डिस्टेंस एल, जो कि इस पे एंगल बना रही है थीटा, और ये थीटा मिनिमम जो है इसके करस्पॉन्डिंग ये रिजॉल्विंग लिमिट आ गई, एंगुलर रिजॉल्विंग लिमिट। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू मैं बोल सकता हूँ डी बाई एल, तो डी की वैल्यू मीटर में निकाली जा सकती है 1.22 lambda by D L. Solve करते हैं तो 1.22 लैम्डा की वैल्यू हमें दे रखी है 5500 into ten to the power minus ten, L की वैल्यू सेपरेशन दे रखा है 4 into ten to the power eight metre upon D, aperture की साइज हमें दे रखी है 5 मीटर। यहां से सॉल्व करते हैं तो ये जो वैल्यू है अराउंड आ जाएगी हमारे पास 53 मीटर के अराउंड। ठीक है, सॉल्व कर लेना 53 मीटर के अराउंड। तो इस टेलीस्कोप की हेल्प से हम जो है 53 मीटर का जो सेपरेशन है ना मिनिमम, उसको हम रिजॉल्व कर सकते हैं मून पर, या इससे ज्यादा तो कर सकते हैं, इससे कम नहीं कर पाएंगे इस टेलीस्कोप की हेल्प से। अब इसने क्या पूछा है कि हमें वो रेंज वो बतानी है so that they are just resolve is close to approx value बतानी। तो देखो इतना और इससे ज्यादा को कर सकते हैं, तो इससे जस्ट ज्यादा जो वैल्यू वो 60 मीटर है, तो थर्ड, थर्ड ऑप्शन हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 देखें जरा। 18 में क्या बोला है हमसे, बोला है calculate the limit of resolution of a telescope objective having a diameter of इतना, if it is if it has to detect light of wavelength of 500 nanometre coming from a star. फिर से वही क्वेश्चन पूछा है, थीटा की वैल्यू हमें पता ही है 1.22 लैम्डा की वैल्यू हमें दे रखी है, कितनी है 5 into ten to the power minus seven metre upon, ठीक है, अपर्चर की साइज दे रखी है 2 मीटर। सॉल्व करके इजीली निकाल सकते हो। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास point six one into five into ten to the power minus seven radian. तो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से five three point zero five into ten to the power minus seven, या बोल दो three zero five into ten to the power minus nine radian. Fourth option जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 देखें जरा। 19 में क्या बोला है इसने, बोला a ray of light AO in vacuum is incident on a glass slab at angle of incidence 60 degree and refraction at reflect at angle 30 degree as on the figure. ठीक है, फिगर में सबको शो कर रखा है। तो बोला है the optical path length of the light ray from A to B is, optical path length की वैल्यू पूछिए कि इफेक्टिव ऑप्टिकल पाथ क्या है। तो देखो अगर कोई भी जो लाइट जो है किसी मीडियम जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है उसमें वो डी डिस्टेंस का ट्रेवल करती है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो इफेक्टिव पाथ आता है वैक्यूम में वो आता है म्यू टाइम्स डी। अब बस यही करना है हमें।
क्लियर। इसी चीज को काम में लेके हमें यहाँ पर इफेक्टिव पाथ कैलकुलेट करना है। तो पहले तो मैं इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट कर लेता हूँ। आई और आर दे रखे हैं, स्नेल्स लॉ अप्लाई करें तो वैक्यूम के लिए वन साइन थर्टी मतलब root three by two equal to mu sine sine thirty मतलब वन बाई टू, तो म्यू की वैल्यू आ गई यहाँ रूट थ्री। ये तो आ गया इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अब ऑप्टिकल इफेक्टिव पाथ की बात करें तो देखो ये ए है तो ये सिक्सटी हो जाएगा अल्टरनेट एंगल, तो ये ए है तो ये हो जाएगा ए सेक सिक्सटी, तो ए ओ की लेंथ तो आ गई हमारे पास ए सेक सिक्सटी मतलब टू ए। अब ये वैक्यूम में दिखेगा भी वैक्यूम में, तो इफेक्टिव लेंथ भी यही है। यहां बात करते हैं ओबी की, तो ओबी की जो भी लेंथ आएगी ना हमारे पास उसका म्यू टाइम्स जो है वो इफेक्टिव पाथ होगा। तो पहले तो ओबी की लेंथ की बात कर लेता हूँ। ये है बी, तो ये हो जाएगा B sec thirty, B sec thirty मतलब B by root three by two. Clear है क्या? ये आ गई हमारे पास ओबी की length B into two B by root three. अब ऑप्टिकल इफेक्टिव पाथ की बात करें तो इफेक्टिव पावर देखो, पाथ देखो ओ ए का तो सेम रहेगा टू ए, और इस वाले का क्या हो जाएगा म्यू टाइम्स इंटू ओबी, तो म्यू की वैल्यू है रूट थ्री, ओबी की value two B by root three, root three से रूट थ्री गए तो two A plus two B जो है ये हमारे पास इफेक्टिव पाथ हो जाएगा इस कंप्लीट ए से बी के लिए। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखें जरा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में हमसे बोला है कि in a Young double slit experiment fifteen bright fringes are fifteen fringes are observed on a small portion of the screen when light of wavelength 500 nanometer is used. 10 fringes are observed on the same section of the screen when another light source of wavelength lambda is used, तो then another wavelength हमसे पूछिए। तो देखो कॉन्सिक्यूटिव जो हमारे पास फ्रिंजेस होते हैं उनके बीच का सेपरेशन होता है बीटा। तो एक एल लेंथ में अगर एन फ्रिंज बन रही है तो ये पूरी लेंथ होगी एन बीटा। क्लियर, ठीक है। इसी लेंथ में दूसरे, ये लैम्बडा बन के करस्पॉन्डिंग हो गया, दूसरे लैम्बडा टू की अगर एन एन टू फ्रिंजेस बन रही हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लिखेंगे ये length N two beta two. अब ये लेंथ सेम है तो हम कह सकते हैं एन वन बीटा वन बराबर एन टू बीटा टू। अब देखो केवल लाइट चेंज किया, बाकी सारा अरेंजमेंट सेम रहा यहाँ पर, मतलब सेपरेशन बिटवीन स्लिट सेम रहा है, distance between slits and screen same रहा है, केवल लैम्बडा वेरी किया है। तो हम बोल सकते हैं एन वन बीटा की value lambda one D by D, N two lambda two D by D. तो यहाँ से बोल सकते हैं एन वन लैम्बडा वन बराबर एन टू लैम्बडा टू, तो लैम्बडा टू की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से N one lambda one by N two. तो पहले बन रहे थे फिफ्टीन, ठीक है, और फ्रिंज विड्थ थी हमारे पास 500 नैनोमीटर, अब बन रहे हैं हमारे पास 10, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 750 नैनोमीटर वेवलेंथ में। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा इसका 750। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन 21 की तरफ चलते हैं। बोला है इसमें mobility of a electrons in a semiconductor is defined as the ratio of their drift velocity to the applied electric field. If 4n n type semiconductor the density of electrons हमें दे रखी है, स्मॉल एन की वैल्यू हमें दे रखी है, N equal to ten to the power nineteen per metre cube. साथ में बोला है मोबिलिटी की जो वैल्यू है वो हमें दे रखी है 1.6 मीटर स्क्वायर पर वोल्ट सेकेंड। साथ में बोल रहा है then the resistivity of the semiconductor is, ठीक है, सेमीकंडक्टर के लिए रेजिस्टिविटी की वैल्यू पूछी है। तो देखो रेजिस्टिविटी जो होती है वो कंडक्टिविटी का इनवर्स होती है और कंडक्टिविटी की वैल्यू होती है एन ई म्यू। अब क्या करना है, वैल्यू रखो आंसर पाओ, तो वैल्यू रखो तो सिग्मा की वैल्यू वन अपॉन एन की value ten to the power nineteen, E की value one point six into ten to the power minus nineteen, mu की वैल्यू दे रखी है हमें वन पॉइंट सिक्स। सॉल्व करेंगे यहाँ से तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास point four ohm metre. Simple question था, फॉर्मूला बेस्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। 22 में बोला है gallium and sorry germanium and silicon diode starts conducting at point three and point seven volt. कि भाई जर्मेनियम और सिलिकॉन जो है इनके लिए बैरियर पोटेंशियल की वैल्यू हमें दे रखी है, ये पॉइंट थ्री एंड पॉइंट सेवन इससे जस्ट ज़्यादा होती है, ऑपरेट करने लग जाएंगे। In the following figure if germanium diode connected connections are reverse then the value of V naught change by की वैल्यू कि भाई जर्मेनियम का जो हमारे पास डायोड है इसको अगर हम पोलैरिटी इसकी अपोजिट कर दे तो we not की वैल्यू में चेंज इसने पूछा है। ठीक है भाई, ठीक है। तो देखो यहाँ का वोल्टेज है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व की बात करूँ तो इस पे तो ड्रॉप कितने का आएगा, बैरियर पोटेंशियल आएगा जीरो पॉइंट थ्री का, और इस पे आ सकता है कितने का हमारे पास जीरो पॉइंट सेवन का, क्योंकि दोनों फॉरवर्ड बायस में हो गए। तो देखो जैसे ही अगर इसको कनेक्शन अगर तुम करते हो तो इस पे पहले आ जाएगा पॉइंट थ्री, तो इसी में से करंट फ्लो होके आगे बढ़ जाएगा, ये ऑपरेट नहीं करेगा। तो मैं कह सकता हूँ ट्वेल्व या पॉइंट थ्री का ड्रॉप होगा तो यहाँ वोल्टेज आएगा हमारे पास ट्वेल्व पॉइंट आठ, यहाँ वोल्टेज आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व, ड्रॉप यहाँ हो गया ना माइनस पॉइंट थ्री, हाँ पॉइंट थ्री का, तो यहाँ वोल्टेज आ जाएगा twelve point twelve minus point three volt का। क्लियर है क्या? जैसे ही तुम इसकी पोलैरिटी जो है रिवर्स करोगे तो ये रिवर्स बायस में आ जाएगा, तो ये तो काम करना बंद कर देगा। बट अब ये काम करेगा कौन, सिलिकॉन वाला। तो ट्वेल्व तो यहाँ है ही, पॉइंट सेवन का ड्रॉप आएगा तो यहाँ वैल्यू आ जाएगी twelve minus point seven volt. Clear है क्या? तो इस we not की वैल्यू में अगर मैं चेंज देखूं तो पॉइंट फोर वोल्ट का चेंज आएगा, सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखें जरा। ट्वेंटी थ्री लॉजिक गेट का क्वेश्चन है, सर्किट हमें दे रखा है, इनपुट के करस्पॉन्डिंग आउटपुट की वैल्यू पूछी है। ठीक है, तो क्या बोला है, to get output one of R the given logic circuit the input values must be. तो पहले तो मैं इसकी इक्वेशन निकाल लेता हूं। तो देखो ये एक्स है, इसको मैं ए और बी में नाम दे दूं, चलो एक्स ही रहने देते हैं, ये एक्स और ये वाई। तो यहाँ से एक्स गया तो ये आया एक्स बार, यहाँ से ये वाई मिल गया, ये एक्स मिल गया, ये वाई बार आ गया। ठीक है, ये और गेट है ऐड कर देगा तो एक्स बार प्लस वाई, ये नैंड गेट है तो मल्टीप्लाई करके फिर बार लगाएगा। क्लियर? यहाँ अगर बात करें तो पहले इसको थोड़ा सा सॉल्व कर देता हूँ, बार हटा देता हूँ तो ये बन जाएगा एक्स बार प्लस वाई। अब ये जो नॉर गेट आया है पहले तो ये इनको क्या करेगा ऐड, तो एक्स बार प्लस वाई, plus X bar plus Y, फिर ऐड करके उस पर क्या लगाएगा, नॉट गेट लगाएगा। तो आर की वैल्यू आ गई हमारे पास, देखो ये और ये सेम है तो ए प्लस ए ए ही होता है, तो एक्स बार प्लस वाई का बार रह गया ये केवल। तो इसको अगर फिर से बार अगर हटाओ तो ये वैल्यू आ जाएगी X double bar into Y bar, तो आर की वैल्यू आ गई एक्स इंटू वाई बार। अब हमें आर की वैल्यू क्या चाहिए, आर की जो वैल्यू है वो हमें वन चाहिए, तो ये कब कब आ सकती है, देखो एक्स why are, तो जब जब एक्स की वैल्यू जीरो होगी तब तो आने से रही है, zero one zero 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 one zero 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 one one zero one one. जब x की वैल्यू है तब तो ये जीरो ही रहेगा, क्लियर। साथ में अगर तुम देखो यहां पर जब y की वैल्यू वन होगी तो y का बार जीरो आएगा तो फिर से जीरो आ जाएगा, केवल इस कंडीशन में यहाँ वन आने वाला। तो तुम वो देखो ऑप्शन जिसमें x तो वन हो और y zero हो, तो x one Y zero वाला थर्ड ऑप्शन जो है वो हमारे पास यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन 24 देखें जरा क्या बोल रहा है। बोला है for the circuit shown below the current through the Zener diode. तो जेनर डायोड का जो हम एप्लीकेशन जो है एज अ वोल्टेज रेगुलेटर काम में लेते हैं। काम कैसे करता है कि भाई इसमें से करंट आना स्टार्ट हुआ, आपने इनपुट वोल्टेज को बढ़ाया, ठीक है, तो अगर इसके टर्मिनल्स के अक्रॉस वोल्टेज जो है इसके जेनर वोल्टेज से कम हुआ, रिवर्स बायसिंग में इसको लगाते हैं, तो अगर वोल्टेज जो है इसके जेनर वोल्टेज से कम हुआ तो ये रिवर्स बायस में ओपन सर्किट बिहेव करेगा, जितना करंट आएगा वो लोड पे चला जाएगा। पर जैसे ही इसका वोल्टेज जेनर वोल्टेज पहुंचेगा तो ये ऑपरेट करने लग जाएगा। अब वोल्टेज बढ़ाने पर, अब इनपुट बढ़ाने पर जितना भी एक्स्ट्रा करंट आएगा वो इसमें से पास होगा, इस पे करंट को ये कांस्टेंट कर देगा लोड पर। जब लोड पे करंट कांस्टेंट है तो I into are से उस पे वोल्टेज भी कांस्टेंट हो जाएगा। तो इस तरह से वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करता है। ऐसे क्वेश्चन को करने का एक तरीका है कि भाई अपन को कैसे पता ये काम कर रहा है या नहीं, तो आप क्या करो, एक बार ये मान लो जेनर डायोड काम नहीं कर रहा है, जेनर डायोड को काम ना करता हुआ मान लो, इसको ओपन सर्किट मान लो और फिर इसके टर्मिनल्स के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप निकाल लो। क्लियर। इसके टर्मिनल्स के अक्रॉस अगर वोल्टेज पता लग जाए उससे काम हो जाएगा। अगर वो वोल्टेज VZ से कम आया मतलब ये ऑपरेट नहीं कर रहा, अगर ये वोल्टेज VZ से ज्यादा आ रहा है मतलब इससे पहले ये पक्का ऑपरेट करने लग गया होगा। बस यही तरीका है इसके क्वेश्चंस को करने का। तो देखते हैं जरा, यहाँ इसने पूछा है इसमें से करंट कितना जाएगा, तो मैं मान लेता हूँ ये ऑपरेट नहीं कर रहा है। क्लियर है क्या? इसके लिए जनरल वोल्टेज हमें दे रखा है 50 वोल्ट, ठीक है भाई। तो मैं मान लेता हूँ ऑपरेट नहीं कर रहा है, तो इस पे अगर ये ऑपरेट नहीं कर रहा है तो ओपन सर्किट हो गया, इसको हटा दो, केवल 5 और 10 बचा, तो 10 के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना आना चाहिए, ये आना चाहिए हमारे पास 10 अपॉन 15 इंटू वन ट्वेंटी, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 80 वोल्ट। ये वैल्यू कितनी आ गई 80 वोल्ट, मतलब इसके अक्रॉस आ रहा वोल्ट 80 वोल्ट, जो कि हो ही नहीं सकता कभी, क्योंकि रेगुलेटर करेगा 50 से ज्यादा बढ़ने ही नहीं देगा। तो अपन साफ साफ कह सकते हैं ये वोल्टेज जो है इससे अगर 80 से ज्यादा आ गया मतलब ये पक्का ऑपरेट करने लग गया होगा। अब रियल कहानी देखो, इससे तो पता लग जाएगा इस तरह से तुम्हें कि ऑपरेट कर रहा है या नहीं।
क्योंकि वो अपने जीनर वोल्टेज से ज्यादा वोल्टेज बढ़ने ही नहीं देगा। तो अब पता लग गया अपने ऑपरेट कर रहा है, मतलब इस और इस टर्मिनल के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस होगा हमारे पास कितना, 50 वोल्ट का। तो इसमें से करंट कितना जा रहा होगा, 50 बाई 10 किलो, मतलब 5 मिली एम्पियर तो इससे जा रहा होगा। यहाँ 120 है, ये 50 हो गया, तो इधर से करंट कितना जा रहा होगा, टोटल करंट आया होगा हमारे पास 120 माइनस फिफ्टी मतलब 70 बाई 5 मिली एम्पियर, तो ये आ गया 14 मिली एम्पियर। क्लियर? तो 14 मिली एम्पियर आया, जिसमें से 5 तो गया लोड पे, तो डेफिनेटली यहाँ पर कितना आया होगा इस जीनर डायोड में से 9 मिली एम्पियर पास हुआ होगा। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन 25 की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 25, अगेन जीनर डायोड पे क्वेश्चन है, बोला in the given circuit the current through the diode is, ठीक है, ये हमें बीजेड दे रखा है 10 वोल्ट। अब देखो वही चेक करना है, अगर इसके टर्म इसको मान लो ओपन सर्किट है, अगर वोल्टेज 10 वोल्ट से कम आएगा तो करंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि ऑपरेट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये are to, ये are to, तो ये हो गया हमारे पास इफेक्टिव सर्किट जो है, ये है हमारे पास 500 ओम, 1500, 1500, इसका आ जाएगा इफेक्टिव 750। इसके अक्रॉस में वोल्टेज निकाल लेता हूँ, तो इसके अक्रॉस वोल्टेज आ जाएगा, वोल्टेज डिवाइड रूल से 750 upon total resistance 1250, clear, into total voltage कितना है 12 वोल्ट। सॉल्व करते हैं, 0 से 0 गया, 50 से 3 टाइम्स, 5 टाइम्स, ये आ गया 36 बाई 5, तो ये वैल्यू है 7 पॉइंट समथिंग आ रही है। इसके अक्रॉस वोल्टेज जो 7 पॉइंट समथिंग आया है जो कि जीनर वोल्टेज से कम है, मतलब डेफिनेटली जीनर डायोड ऑपरेट नहीं करेगा, ऑपरेट नहीं करेगा तो करंट आएगा इसमें से 0 मिली एम्पियर। क्लियर है क्या? क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ चलते हैं, देखें जरा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 26 में क्या बोला है, the circuit shown below contains two ideal diode, ideal diodes हैं इसके पास, ठीक है क्या, each with a forward resistor of 50 ohm, if the battery is of voltage 6 volt, the current through the 100 ohm resistance in ampere पूछा है, ठीक है। तो यहां से अगर देखो तो 0, यहां से आएगा 6, क्लियर। तो इस अगर तुम देखो ये भी 6, ये भी 6, इधर का वोल्टेज डेफिनेटली क्या होगा, 6 से कम होगा, तो ये वाला तो फॉरवर्ड में आ गया, ये रिवर्स में आ गया, ये तो ऑपरेट करेगा नहीं, तो इसको तो तुम हटा सकते हो इस वाली ब्रांच को तो सर्किट में से। तो टोटल अगर मैं बात करूँ तो इफेक्टिव सर्किट क्या बच गया कि ये रेजिस्टेंस है 150 ओम, ये है हमारे पास 100 ओम, ये शॉर्ट सर्किट हो ही गया है, और इसका फॉरवर्ड में रेजिस्टेंस है हमारे पास कितना 50 ओम, आइडियल डायोड का दे रखा है 50 ओम, और ये बैटरी हमने लगाई है 6 वोल्ट की। इजीली हम इसमें से करंट फाइंड कर सकते हैं, करंट की वैल्यू आ जाएगी हम we by are, are की वैल्यू हो गई हमारे पास 300, तो ये वैल्यू आ गई 0.02 एम्पियर, मतलब फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखें जरा क्या बोला है इसमें, the output of the given logic circuit it, output की इक्वेशन बतानी है। तो देखो यहाँ से ए इनपुट आया तो ए इसको मिलेगा, ए इसको मिलेगा, बी इससे आया तो बी इसको मिल गया, बी इसको मिल गया। नैंड गेट है, मल्टीप्लाई करके बाहर लगाएगा, ठीक है। अब ये ए बी बार दोनों जगह इनपुट दिया तो यहाँ आएगा ए, मल्टीप्लाई करेगा पहले तो ये A into A B bar, फिर बार लगाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी A bar plus A B. इसकी बात करें तो पहले ऐड करेगा, और गेट है तो A B bar plus B, इसको सॉल्व करते जरा, तो ये बन जाएगा A bar plus B bar plus B, B plus B bar one होता है और ए बार प्लस वन ये भी हमारे पास वन दे देगा, मतलब यहाँ आउटपुट मिला है वन। अब देखो ये और ये इस इस लास्ट वाले नैंड गेट को इनपुट की फॉर्म में मिले हैं, तो ये क्या करेगा, पहले तो मल्टीप्लाई करेगा, ए प्लस ए बी को वन से मल्टीप्लाई करेगा, फिर बार लगाएगा, तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, इस पर बार लगा दो तो ये हो जाएगा हमारे पास A bar plus A B का बार, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी A double bar into A B का बार, तो ये वैल्यू आ गई ए इंटू ए बी का बार मतलब A bar plus B bar, तो ये वैल्यू आ गई A bar plus A B bar, A bar होता है जीरो, तो ये वैल्यू आ जाएगी ए बी बार, मतलब फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 28 देखें जरा, ट्रांजिस्टर पे बेस्ड क्वेश्चन है। बोला in the figure given that BBB supply can vary from zero to five volt and beta DC current gain जो है यहाँ पर बेसिकली आईसी अपॉन आईबी की जो वैल्यू हमें दे रखी है वो 200 दे रखी है, इनपुट रेजिस्टेंस बेस में 100 किलो ओम दे रखा है, कलेक्टर रेजिस्टेंस 1 किलो ओम दे रखा है, बीबीई जो है इस ट्रांजिस्टर के बेस और एमिटर टर्मिनल के बीच जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 1 वोल्ट दे रखा है। देन पूछा है the minimum base current and the input voltage at which the transistor will go to saturation. तो देखो ट्रांजिस्टर जब सैचुरेशन पे पहुंचेगा तो ट्रांजिस्टर में आउटपुट सर्किट को अगर देखो तो वीसीई का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हो जाएगा हमारे पास जीरो। क्लियर। तो आउटपुट वाले सर्किट में मैं केवीएल लगाता हूं, तो यहाँ से ये जीरो है तो ये जीरो है, ये जीरो है, वीसीसी की वैल्यू हमें फाइव वोल्ट दे रखी है तो ये फाइव हो जाएगा, ये जीरो, इस पे भी जीरो पोटेंशियल डिफरेंस, तो यहाँ का भी जीरो आ गया। तो आईसी की वैल्यू हम साफ साफ बोल सकते हैं पोटेंशियल डिफरेंस फाइव अपॉन आरसी, तो फाइव वोल्ट अपॉन आरसी की वैल्यू वन किलो ओम दे रखी है, तो ये करंट आ गया हमारे पास फाइव मिली एम्पियर, मतलब कलेक्टर करंट की वैल्यू हो चुकी है फाइव मिली एम्पियर। अब देखो बीटा जो है करंट गेन वो हमें पता है आईसी अपॉन आईबी होता है, तो यहाँ से इस सेचुरेशन कंडीशन में आईबी की वैल्यू आ जाएगी आईसी अपॉन बीटा, बीटा की वैल्यू 200, तो IC upon beta 5 milli ampere upon 200 करोगे तो ये आ जाएगा हमारे पास आईबी की value 25 micro ampere. Clear, IB IC upon beta से 25 माइक्रो एम्पियर आ जाएगा। अब बोला है कि भाई इसके करस्पॉन्डिंग इस सिचुएशन में बीबीबी कितना होगा, तो देखो बीबीबी पे लगाते हैं जरा, तो यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, ये वोल्टेज ड्रॉप इसके अक्रॉस वन वोल्ट दे रखा है तो यहाँ वन हो जाएगा, ये जीरो, ये बीबीबी हो जाएगा। तो यहाँ से आईबी की वैल्यू अगर लिखी जाए तो आईबीबी की वैल्यू बोल सकता हूं मैं VB minus one upon R B, R B की वैल्यू हमें दे रखी है ten to the power five ohm. यहाँ से सॉल्व करते हैं तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास two point five equal to V B minus one, तो वी बी की वैल्यू आ गई थ्री पॉइंट फाइव वोल्ट। तो ऐसा ऑप्शन देखो जिसमें बेस करंट 25 माइक्रो एम्पियर है और वोल्टेज जो है वो 3.5, तो 25 माइक्रो और 3.5 वोल्ट, फोर्थ ऑप्शन जो है वो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर 29। तो क्या बोला है इसमें, the reverse breakdown voltage of a zener diode is 5.6 volt in the given circuit, then the current IZ through the zero. तो सेम काम करना है, देखना है पहले चेक करके कि भाई वीजेड जो है वो इसने अचीव किया या नहीं किया है। तो चेक करते हैं, मैं मान लेता हूँ ये काम नहीं कर रहा है, तो इस टर्मिनल पे जो वोल्टेज ड्रॉप आएगा वो आएगा वोल्टेज डिवाइड रूल से 800 अपॉन 1000 इंटू नाइन वोल्ट। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 7.2 वोल्ट। क्लियर। इसका जो वीजेड हमें 5.6 दे रखा है, अगर ये ऑपरेट नहीं करेगा तो 7.2 हो जाएगा, मतलब डेफिनेटली ये ऑपरेट करेगा क्योंकि ये वीजेड से ज़्यादा बढ़ने ही नहीं देगा वोल्टेज को। क्लियर। तो मतलब ये ऑपरेट कर रहा है। अब इसमें से करंट निकालते हैं, करंट निकालते हैं, हाँ भाई करंट निकालते हैं। तो देखो अब ये ऑपरेट कर रहा है तो इस पे तो वीजेड वोल्टेज रहेगा, तो 5.6, तो इसमें से करंट कितना जाएगा, इसमें से करंट की वैल्यू आएगी हमारे पास 5.6 बाई 800, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 7 मिली एम्पियर, ठीक। अब देखो यहाँ 5.6 है, इधर से भी इसमें करंट आएगा, टोटल करंट कितना आएगा 9 माइनस five point six by two hundred ohm. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास point four six three point four by two hundred, तो ये आ गया 17 मिली एम्पियर। मतलब यहाँ से 17 मिली एम्पियर करंट आया है, जिसमें से एट, सेवन मिली एम्पियर जो है वो लोड में गया है, तो 10 मिली एम्पियर जो है वो जीनर डायोड में गया होगा। तो थर्ड जो है ऑप्शन है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 30 देखें जरा। क्वेश्चन नंबर 30 में क्या बोला, a common emitter amplifier circuit built using an NPN transistor. एक एनपीएन ट्रांजिस्टर को काम में लेके कॉमन एमिटर एम्पलीफायर सर्किट बनाया गया है, जिसमें क्या बोला है, its DC current gain is 250। तो इस कॉमन एमिटर के लिए बीटा की वैल्यू हमें दे दी, आईसी अपॉन आईबी की वैल्यू हमें पता लग चुकी है, आईसी अपॉन आईबी बीटा की वैल्यू जो है वो हमें पता लग चुकी है कितनी है 250। साथ में हमें इसने कलेक्टर रेजिस्टेंस आरसी की वैल्यू 1 किलो ओम और वीसीसी की वैल्यू 10 वोल्ट दे रखी है। What is the minimum base current for VCE to reach saturation, कि भाई अगर ये सैचुरेशन पे पहुंच गया है तो आईबी बेस करंट की वैल्यू पूछिए। सेम काम करना है जो थोड़ी देर पहले किया, सैचुरेशन में ये वोल्ट जीरो हो जाएगा तो जीरो, वीसीसी की वैल्यू कितनी दे रखी है हमें 10 वोल्ट, तो इसमें कलेक्टर करंट आ गया, आईसी की वैल्यू आ गई 10 अपॉन आरसी, आरसी की वैल्यू 1 किलो ओम, तो ये आ गया 10 मिली एम्पियर। क्लियर। अब देखो करंट गेन हमको पता ही है, तो ये आ जाएगा 10 मिली एम्पियर अपॉन आईबी, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 0 से 0 गया, आईबी की वैल्यू आ गई हमारे पास one upon twenty five milli ampere ऊपर, ठीक है। इसको 1000 से मल्टीपल और डिवाइड कर देता हूँ तो 1000 बाई 25 माइक्रो एम्पियर, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 40 माइक्रो एम्पियर। सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 31 देखें जरा।
क्वेश्चन नंबर 31 में क्या बोला है, N NPN transistor is used in common emitter configuration as an amplifier with 1 kilo ohm load resistance. तो हमें लोड रेजिस्टेंस जो दे रखा है, या बोल दो आर आउटपुट आउट रेजिस्टेंस जो दे रखा है वो दे रखा है 1 kilo ohm and resistance signal voltage of 10 milli voltage applied. तो वी इन की वैल्यू हमें दे रखी है 10 milli volt applied across the base emitter, emitter the produce this produces 3 milliampere change in the collector current. तो डेल्टा आईसी की वैल्यू हमें दे रखी है 3 milli ampere and 15 micro ampere change in the base current. Delta IB की भी वैल्यू हमें दे दी है 15 माइक्रो एम्पियर। और क्या पूछा है, the input resistance and voltage gain are. तो देखो इनपुट वोल्टेज पता है, इनपुट करंट में, एक मिनट क्या बोला इसने, fifteen micro ampere change in base current the input resistance and the voltage gain. तो देखो इनपुट करंट पता है, इनपुट वोल्टेज पता है, तो यहाँ से तुम इजीली बोल सकते हो कि भाई आर इनपुट की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी हमारे पास delta V in upon delta I in, V upon I, clear. तो डेल्टा वी इन वोल्ट में चेंज कितना आया, 10 मिली वोल्ट का, तो 10 into ten to the power minus three. अब चेंज क्या बोला, जीरो से इंक्रीज हुआ होगा, 10 to ten to the power minus three, ठीक है क्या, ठीक है। और delta I in, I in मतलब बेस वाला कितना दे रखा है 15 माइक्रो एम्पियर, तो 15 into ten to the power minus six, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास two by three kilo ohm, मतलब zero point six seven kilo ohm तो आ गया हमारे पास इनपुट रेजिस्टेंस, जो कि इसमें भी दे रखा है और इसमें भी दे रखा है। साथ में पूछा है इसमें कि भी बताना हमें वोल्टेज गेन क्या हो जाएगा, तो वोल्टेज गेन की जो वैल्यू है वो हो जाएगी हमारे पास beta current gain into resistance gain. तो बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, delta I C upon I B, मतलब three milli ampere, three milli ampere, ठीक है। आउटपुट करंट कितना, 3 मिली एम्पियर अपॉन इनपुट था कितना, 15 micro ampere into output resistance, load resistance दे रखा है 1 किलो ओम, ठीक है, और इनपुट रेजिस्टेंस कितना आया two by three kilo ohm. तो यहां से तुम्हारा वोल्टेज गेन आ जाएगा। तो ये वैल्यू देखो कितनी आ रही है, ये आ गया हमारे पास, ये आ गया नाइन थाउजेंड बाई थर्टी, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 300, ठीक है। तो ऐसा ऑप्शन देखो जिसमें इनपुट है पॉइंट सिक्स सेवन और वोल्टेज गेन है 300, तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर 32।
32 में क्या बोला है, the logic gate equivalent to the given logic circuit, इसके करस्पॉन्डिंग जो है हमें आउटपुट, आउटपुट का रेजिस्टेंस बताना है, सॉरी इसके करस्पॉन्डिंग हमें गेट बताना है कि ये जो गेट है वो किसके इक्विवेलेंट है, मतलब इसका वही आउटपुट आएगा जो इनमें से उस ऑप्शन के करस्पॉन्डिंग आउटपुट है। तो सॉल्व कर लेते हैं जरा इसे। तो क्या बोला है, ए आया तो यहाँ आया ए बार, यहाँ आ गया इससे बी बार, नैंड गेट है तो पहले तो मल्टीप्लाई करेगा फिर बार लगाएगा, तो ये आ गया हमारे पास A double bar plus B double bar मतलब ए प्लस बी, तो हम कह सकते हैं कि ये और गेट के इक्विवेलेंट है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 देखें। 33 में क्या बोला है, अगेन ट्रांजिस्टर का क्वेश्चन है। बोला an NPN transistor operate as a common emitter amplifier with a power gain of 60 decibel. Power gain हमें दे रखा है, ठीक है भाई, एपी हमें दे रखा है 60 डीबी। साथ में क्या बोला है, the input circuit resistance is 100 ohm, R I की वैल्यू 100 ओम बोली है, and the output load resistance भी बोल दिया, are out की वैल्यू 10 किलो ओम, ठीक है। The common emitter current gain beta की वैल्यू हमें पूछी है। तो पहले तो मैं यहाँ से डेसिबल में इसने हमें क्या दे रखा है, पावर गेन दे रखा है, इसको नॉर्मली निकाल लेता हूँ। तो डेसिबल को अगर आप नॉर्मली कन्वर्ट करो तो इसको हम लिख सकते हैं 60 dB equal to 10 log actual current gain. तो यहाँ से ये वैल्यू आ जाएगी, ये गया एपी की वैल्यू आ गई यहाँ पर 10 टू the power 6, ये आ गया actual current gain. Actual current को हम गेन को हम लिख सकते हैं, सॉरी एक्चुअल पावर गेन को हम लिख सकते हैं करंट गेन का square into resistance gain. Resistance gain मतलब load resistance upon input resistance. तो ये वैल्यू आ गई यहाँ से हमारे पास बीटा स्क्वायर की value 10 to the power 4, मतलब बीटा की वैल्यू जो है वो 10 का स्क्वायर मतलब 100 रही होगी करंट गेन की वैल्यू। क्लियर है क्या? तो नेक्स्ट क्वेश्चन 34 नंबर देखें जरा, जीनर डायोड भाई वोल्टेज रेगुलेटर का क्वेश्चन है हमारे पास। बोला है इसमें the figure represent a voltage regulator circuit using a Zener diode, the breakdown voltage of the Zener diode is 6 volt. मतलब जीनर डायोड पे अगर 6 वोल्ट या 6 वोल्ट से अगर कम वोल्टेज हुआ तो ऑपरेट नहीं करेगा, 6 पहुंचते ऑपरेट करने लग जाएगा। तो बोला है इनपुट और आ, की सीरीज रेजिस्टेंस जो है वो 1 किलो ओम का है और लोड रेजिस्टेंस 4 किलो ओम का है। If the battery voltage VB, input voltage जो है वो 8 से 16 वोल्ट तक वेरी कर रहा है, तो हमें इसको ऑपरेट कराने पर मिनिमम और मैक्सिमम करंट बताना है, मतलब ये ऑपरेट करेगा ही करेगा। तो जीनर डायोड को ऑपरेट कराने के लिए पहले तो मैं वी इन की वैल्यू निकाल लेता हूं जरा कि कितना मिनिमम चाहिए। तो इसको अगर ऑपरेट करवाना है तो यहाँ 0, यहाँ 6, ठीक है, 0 यहाँ 6 वोल्ट हो जाएगा। तो ये 0 ये 6, इसकी वैल्यू 4 किलो ओम, तो इसमें तो करंट फिक्स हो जाएगा कितना, voltage difference 6 upon 4 kilo ohm, तो ये आ गया 1.5 मिली एम्पियर।
इतना तो इसमें से करंट फ्लो होगा इसके काम करने पर, ठीक है, ठीक है भाई, ये काम कर रहा है, इसमें करंट कांस्टेंट तो इसका वोल्टेज कौन से वोल्टेज रेगुलेटर की तरह बिहेव करेगा। अब इनपुट वोल्टेज को अगर मैं बढ़ाता जाऊंगा बढ़ाता जाऊंगा तो एक्स्ट्रा करंट आएगा, वो पूरा का पूरा जीनर डायोड में से पास आएगा। तो मिनिमम कब मिलेगा, जब भी मिनिमम होगा, मैक्सिमम कब मिलेगा, जब भी मैक्सिमम होगा। तो निकाल लेते हैं मिनिमम मैक्सिमम। तो देखें जरा, पहले मैं मिनिमम निकालता हूँ। मिनिमम के करस्पॉन्डिंग अगर बात करें तो वी की मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, एट, तो ये एट, इसमें से करंट कितना जाएगा, तो वोल्टेज डिफरेंस हो गया टू, रेजिस्टेंस इसका वन किलो ओम, तो इसमें से आया two milli ampere, two milli ampere में से वन पॉइंट फाइव उधर चला जाएगा, पॉइंट फाइव इधर, मतलब डायोड में मिनिमम करंट आएगा पॉइंट वन, पॉइंट फाइव। तो ऐसे दो ऑप्शन दे रखे हैं। अब मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम सिक्सटीन हो सकता है, तो इसमें आ गया कितना, sixteen minus six ten by one, ten milli ampere, जिसमें से वन पॉइंट फाइव उधर गया, इधर कितना जाएगा एट पॉइंट फाइव, तो ये हो जाएगा हमारे पास first option minimum point five maximum eight point five. Okay, next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखें, बोला है इसमें the truth table for the circuit given in the figure. Circuit दे रखा लॉजिक सर्किट, आउटपुट की इक्वेशन निकाल के ट्रुथ टेबल बनानी है। तो देखो यहाँ से ए आया तो ये इसमें डायरेक्ट पहुंच रहा है, तो यहाँ भी ये पहुंच गया, ये बी, ये और गेट है ऐड कर देगा, ये नैंड गेट है मल्टीपल कर देगा, तो ए मल्टीपल किया और बार लगाया, तो इसको सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा, पहले तो बार बाद में हटाएंगे, पहले सॉल्व कर दो, ए इंटू ए ए ए, ठीक है, ए इंटू ए ए, साथ में ए इंटू बी, ये हो जाएगा ए बी, ठीक है। अब बार लगा दो इस पर, तो ये बन जाएगा, बार लगा हुआ है तो मल्टीपल में आ जाएंगे ए बार ए बी का बार, ठीक है, A bar A bar plus B bar, A bar plus A bar B bar, A bar common ले लिया, one plus B bar, A bar into one में कुछ भी ऐड करोगे वन ही आएगा, तो आंसर आ गया ए बार। मतलब ये पूरा का पूरा जो गेट है ना वो ए का उल्टा आउटपुट देगा। तो ट्रुथ टेबल अगर अपन इसकी बनाए तो क्या कहानी हो जाएगी, A B Y zero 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 one one zero one one, B से कोई मतलब नहीं है, ए का उल्टा देगा बस, तो जीरो तो यहाँ वन वन, ए वन है तो यहाँ जीरो जीरो, ये आउटपुट आएगा। तो ऑप्शन देखो जरा, तो पहले वन वन फिर जीरो जीरो, तो सेकंड ऑप्शन जो है वो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके करस्पॉन्डिंग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स की तरफ चलते हैं। बोला है the transfer characteristic curve of a transistor having input and output resistance hundred ohm and hundred kilo ohm respectively is shown in the figure, the voltage and power gain की बात हमसे की है। तो देखो इनपुट और आउटपुट रेजिस्टेंस दे रखे हैं, तो सबसे पहले तो इसका रेजिस्टेंस गेन अगर मैं लिखूं तो वो हो जाएगा output resistance upon input resistance, तो ये आ गया ten to the power three.
ठीक है। अब अगर करंट गेन की बात की जाए तो देखो कॉमन ये जो हमें दे रखा है इनपुट और आउटपुट, वो आईसी और आईबी, मतलब सीधी सी बात है कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन की बात ये कर रहा है, तो बीटा की वैल्यू हो जाएगी delta IC upon delta IB. तो आईसी वर्सेस आईबी ग्राफ दे रखा है, तो किसी भी टाइम पे अगर मैं इसका स्लोप निकाल लूं तो delta IC upon delta IB से बीटा की वैल्यू मिल जाएगी। तो देखो इस जगह पर डेल्टा आईसी की वैल्यू देखो तो 15 माइनस टेन फाइव मिली एम्पियर तो आ गया हमारे पास डेल्टा आईसी। यहाँ अगर देखो तो डेल्टा आईबी की वैल्यू 200 से 300 तो 100 माइक्रो एम्पियर, क्योंकि ये माइक्रो में चल रहा है, into ten to the power minus six. तो यहाँ से बीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास 5 इंटू ये हो जाएगा माइनस फोर, तो 50 आ गया बेसिकली बीटा की वैल्यू। करंट गेन आ गया थीटा। अब इसने पूछा क्या है, इसने पूछा वोल्टेज गेन। तो देखो वोल्टेज गेन ए बी अगर हम लिखना चाहते तो वो हो जाएगा हमारे पास current gain into resistance gain. तो मल्टीप्लाई कर दो बस, तो ये हो जाएगा five into ten to the power four. तो ये यहाँ पर भी दे रखा है, यहाँ पर भी दे रखा है, यहाँ पर भी दे रखा है। आगे बात करें पावर गेन की, तो पावर गेन हो जाएगा हमारे पास करंट गेन का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस गेन। तो करंट गेन का स्क्वायर हो गया हमारे पास two five double zero, resistance gain है टेन टू the power three, तो ये वैल्यू आ गई two point five into ten to the power six. तो इन दोनों में आप देखो तो ये हमारे पास सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number thirty seven. Question number thirty seven में क्या दे रखा है, हमें बोला है figure shows a DC voltage regulator circuit with a Zener diode of breakdown voltage six volt. Again Zener diode का क्वेश्चन। तो देखो साफ साफ इन पैटर्न से तुम्हें पता लग गया होगा कि सेमीकंडक्टर में अगर मैं बात करूँ ना तो मेजोरिटी में जो क्वेश्चन जो है ना यहाँ पर जो देखे गए एग्जाम में वो है एक तो जेनर डायोड पे और एक है हमारे पास लॉजिक सर्किट्स के आउटपुट पर। क्लियर है क्या? और रिपीटेडली भी क्वेश्चन क्वेश्चन इस पे हमें मिल रहे हैं, ठीक है। तो इजी पोर्शन है, स्कोरिंग पोर्शन है, मैं कहूंगा डेफिनेटली ये हमें रिवाइज करना चाहिए एग्जाम से पहले, ठीक है। तो देखें जरा क्या बोला है इसने भाई, बोला है इसने if the unregulated input voltage varies from 10 to 16 then what is the maximum Zener current. फिर से उसी तरह का सवाल हो गया, हमने ऑलरेडी किया था, मैक्सिमम और मिनिमम करंट फाइंड किए थे एक कंडीशन में जेनर के लिए। तो देखो ऑपरेट तो इसको कराना ही है, मैक्सिमम करंट पूछा है, तो देखते हैं जरा अगर ये ऑपरेट कर रहा है तो इस पे वोल्टेज कितना आएगा, जनरल वोल्टेज, तो ये हो जाएगा जीरो और रिवर्स वोल्टेज में इस पे आ जाएगा यहाँ सिक्स, तो ये सिक्स, इसमें करंट कितना जाएगा सिक्स बाई फोर, तो one point five milli ampere. Clear. अब यहाँ पर हमें मैक्सिमम करंट निकाला तो मैक्सिमम इनपुट वोल्टेज लगा देते हैं, तो जो कि है सिक्सटीन वोल्ट, जीरो सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा टेन का, तो इसमें डिफरेंस आ गया, तो ये करंट आ गया यहाँ से फाइव मिली एम्पियर। अब देखो मैक्सिमम करंट इनपुट आ सकता है फाइव मिली एम्पियर, जिसमें से वन पॉइंट फाइव चला गया लोड पे, तो डेफिनेटली जीनर डायोड में से जो मैक्सिमम करंट है वो हो जाएगा फाइव माइनस वन पॉइंट फाइव, मतलब three point five milli ampere. Second option जो है वो इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखें जरा सभी लोग।
38 में क्या बोला है, which of the following gate gives a reversible operation. तो देखो रिवर्सिबल ऑपरेशन जो है वो एक तरह से हमारे पास नॉट गेट देता है, तो अपन को बस ये देखना है यार नॉट गेट कौन सा है, क्लियर। तो ये जो है अगर किसी नैंड या नॉर गेट को तुम कॉमन इनपुट दे दो तो वो नॉट गेट की तरह ही बिहेव करता है, तो यहाँ correct answer not gate first option ही हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 में क्या दिया है हमें, बोला है in the figure potential difference between A and B, A और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है, ये है ए और ये है बी। तो देखो यहाँ से जीरो, ये थर्टी, इधर से इसकी इस साइड के रेस्पेक्ट में इधर पोटेंशियल ज्यादा होगा, मतलब डेफिनेटली ये क्या है हमारे पास फॉरवर्ड बायस में होगा ये डायोड। अब ये फॉरवर्ड बायस में तो इसमें से पहले मैं पूरा करंट निकाल लेता हूँ, तो ये टेन, ये टेन, ये टोटल कितना आ गया हमारे पास, ये टेन किलो ओम, ये पैरेलल में तो ये हो गया फाइव किलो ओम। तो जितना इस फाइव किलो ओम के across effective resistance effective voltage होगा उतना ही इस टेन किलो ओम के अक्रॉस रहा होगा। तो इसके अक्रॉस अगर वोल्टेज ड्रॉप निकालना है तो वोल्टेज डिवाइड रूल लगाए five upon total resistance into total voltage, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास टेन वोल्ट, मतलब ए बी में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो टेन वोल्ट होगा। करेक्ट आंसर आ गया third option. Next question number forty की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए क्या बोला है, Boolean relation of the output stage Y for the following circuit. तो देखो इस तरह की सर्किटल एनालॉजी आपको इजीली मिल सकते हैं कि आपको सर्किटल एनालॉजी दे दिया, बोल दिया कि ये जो सर्किट है वो कौन से गेट की तरह बिहेव करता है, ठीक है। तो जैसे मैं इसका बताया था तो मैं इसके करस्पॉन्डिंग अगर अपन बात करें तो देखना जरा, ठीक है, जैसे मैं इस सर्किट के अक्रॉस बात करूं, केवल ये देखना जरा, यहाँ आउटपुट की बात करूं तो ए और बी इनपुट ले लिया, वाई आउटपुट ले लिया, ठीक है। जब ये हमारे पास ए के हाई वन होने का मतलब है हाई वोल्टेज होना, जीरो होने का मतलब है लो वोल्टेज, तो zero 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 one one zero और वन वन के करस्पॉन्डिंग इनपुट देखते हैं। तो देखो जब ये जोरों के दोनों हमारे पास जीरो वोल्टेज है, मतलब इनको अपन ने ऑफ नहीं किया है, तो यहाँ पर कोई भी एक तरह से करंट फ्लो नहीं होगा, तो यहाँ पर अपन को कोई वोल्टेज नहीं मिलेगा आउटपुट में, तो ये हो गया जीरो। यहाँ बात करते हैं अपन, तो जब देखो ए को स्विच को अगर मैं ऑफ कर दूंगा तो यहाँ फाइव वोल्टेज, यहाँ भी फाइव मिल जाएगा, तो यहाँ वन, इसको बंद करने पर ये वन मिल गया, ये तो जीरो रखा, तो ए को बंद करने पे ये वन मिल गया, ठीक है। अब इसको तुम क्या करो, इसको खुला रहने दो, मतलब इसको तो जीरो कर दिया, इसको बंद कर दो मतलब इसको बंद कर दिया, तो ये फाइव वोल्टेज यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ वन मिल जाएगा। अब दोनों को अगर कर दोगे तो दोनों शॉर्ट सर्किट हो गए, दोनों फॉरवर्ड बायस में आ गए तो फाइव वोल्ट मिल जाएगा। तो ये हमारे पास और गेट हो गया एक, ठीक है, ट्रूथ टेबल से पता लग रहा है। ऐसे तुम चेक कर सकते हो। बाकी सर्किटल एनालॉगी है, स्टैंडर्ड अपन को याद भी होने चाहिए। ये जो गेट है वो और गेट है और ये जो गेट है वो नॉट गेट है। तो हम बोल सकते हैं और गेट का इनपुट क्या आ जाएगा, हम आउटपुट क्या आ जाएगा, ए प्लस बी। उसके बाद नॉट लगाया तो उसका बार ये हमारे पास जो है वो आउटपुट आएगा इस पूरे के पूरे सर्किट का। सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो ये आ जाएगा हमारे पास A bar B bar, clear. तो सेकंड ऑप्शन जो है वो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके करस्पॉन्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 41 में क्या दिया है, in the given circuit value of Y, again output पूछा है। देखो बहुत ज्यादा रिपीट हो रहे हैं इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम्स में, तो निकालते हैं। तो ये देखो यहाँ पर आउटपुट पूछा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो यहाँ से वन इनपुट दिया तो वन का नॉट गेट आउटपुट कर देगा जीरो जीरो जीरो, जीरो को ये बना देगा one, zero into zero zero, फिर जीरो का भी बार वन आ जाएगा, यहाँ यहाँ आ गया वन, ये वन यहाँ पहुंच गया, ये जीरो यहाँ, जीरो और वन को ये मल्टीप्लाई करेगा तो जीरो बन जाएगा, फिर उसका बार लगाओगे तो ये वन बन जाएगा, ये वन यहाँ पहुंचा। इस पे अगर देखें तो वन और वन मल्टीप्लाई होके वन बन जाएंगे, उसका नॉट लोगे तो जीरो, तो आउटपुट आएगा यहाँ जीरो। तो बोला है द वाई, वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 देखें जरा। बोला है the current I in the network, current पूछा है इसमें। तो देखो ये हमारे पास ये लो पोटेंशियल टर्मिनल, ये हाई पोटेंशियल टर्मिनल, तो इधर से अगर देखें तो यहाँ हाई वोल्टेज होगा, यहाँ इधर से देखो तो लो वोल्टेज होगा। तो इसके कंपैरिजन में यहाँ भी लो आएगा, इधर से यहाँ हाई आएगा, इधर से हाई, इधर से लो। ध्यान से अगर देखो तो ये जो है हमारे पास, ये तो हो गया रिवर्स बायस, क्लियर, ये भी क्या हो गया रिवर्स बायस। जब ये रिवर्स बायस हो गए तो ये हमारे पास as a open circuit behave करेंगे, तो इफेक्टिव सर्किट क्या बच गया कि ये बीच वाले रेजिस्टेंस बच गए और साथ में ये हमारे पास बैटरी और ये सीरीज रेजिस्टेंस बच गया। क्लियर है क्या? तो इसमें करंट की बात करूं तो करंट कितना हो जाएगा, टोटल वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस कितना हो गया, ten five five twenty five five thirty. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास थ्री, तो पॉइंट थ्री एम्पियर जो है इस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा होगा। फोर्थ ऑप्शन जो है इसके लिए वो करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 43 देखें जरा। बोला है इसमें two identical capacitor A and B charge to the same potential 5 volt are connected in two different circuit as shown in the figure at t equal to 0। कि इन दोनों कैपेसिटर्स को क्या है 5 वोल्ट तक सेम चार्ज तक, सेम वोल्टेज तक इनको चार्ज किया तो दोनों पे चार्ज आ जाएगा सी बी सी बी। अब इनको इन सर्किट्स में टी इक्वल टू जीरो पे कनेक्ट किया है तो ये रेजिस्टेंस पे होंगे डिस्चार्ज। क्लियर है क्या? तो जब भी कैपेसिटर जो है वो डिस्चार्ज होता है तो उसके लिए इक्वेशन लिखी जाती है चार्ज की, C V E to the power minus T by tau, tau की वैल्यू आती है आर सी। तो बोला है इसने आर सी टाइम पर बताओ कितना चार्ज होगा। तो देखो जैसे ही इस पे आर सी रखोगे तो चार्ज की वैल्यू आ जाएगी सी we by ई अगर ये डिस्चार्ज हो रहा है तो। अब बात करते हैं जरा, तो यहाँ अगर तुम देखो तो देखो ये है पॉजिटिव प्लेट जो है ये हाई वोल्टेज होगी, नेगेटिव प्लेट लो वोल्टेज होगी। तो मैं कह सकता हूँ ये हमारे पास प्लस ये माइनस, तो ये डायोड हो गया रिवर्स बायस। अगर ये रिवर्स बायस तो ऐसे ओपन सर्किट बिहेव करेगा तो ये कैपेसिटर से जो चार्ज है वो मूव ही नहीं करेगा, मूव नहीं करेगा तो कैपेसिटर डिस्चार्ज नहीं होगा। तो चाहे मैं अब देखूं, चाहे टॉप टाइम पे देखूं, चाहे आरसी टाइम पे देखूं, चार्ज जितना पहले था उतना ही रहेगा, मतलब सी भी रहने वाला है। यहाँ अगर बात करें तो देखो ये प्लस ये माइनस, तो ये फॉरवर्ड बायस में हो गया, तो यहाँ हमारे पास चार्ज कैपेसिटर जो है वो डिस्चार्ज होगा। तो आरसी टाइम के बाद इसका चार्ज कितना रह जाएगा, सी we by ई हो जाएगा। तो क्यू ए क्यू बी की वैल्यू पता लग चुकी है, पहले क्या रहेगी, सी वी सी वी नहीं रहेगी, नहीं भाई, तो सी वी और सी we by ई, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन फोर्टी फोर देखें जरा।
क्वेश्चन नंबर 44 में क्या बोला है, both the diodes used in the circuit shown are assumed to be ideal and have negligible resistance when these are forward bias, but built in potential in each diode is 0.7 volt. मतलब इनको जब लगाया जाएगा तो ये हमारे पास फॉरवर्ड बायस में ये जो, सॉरी, इनके जो बैरियर पोटेंशियल जो हमें दे रखा है वो दे रखा 0.7 वोल्ट, ठीक है। बोला है तो for the input voltage shown in the figure A point का पोटेंशियल बोला, कोई दिक्कत ही नहीं है। देखो बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि इसका पता है 12.7, इधर के इसके रेस्पेक्ट में अगर देखो तो ये हमारे पास लो होगा, ये हाई होगा, तो ये फॉरवर्ड हो गया। यहाँ 12.7 है, इसका बैरियर पोटेंशियल हमको दे रखा है 0.7, तो यहाँ डेफिनेटली क्या रहा होगा, 12 वोल्ट रहा होगा, सिंपल। हाँ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर 45 बोला the circuit shown below is working as a 8 volt DC regulated. मतलब यहाँ पर जो आउटपुट है वो 8 वोल्ट फिक्स हो गया, तो ये जीरो, ये 8 वोल्ट फिक्स इनपुट है 12 वोल्ट का, ठीक है भाई। तो इसमें से करंट जो आ रहा होगा वो 12 8, मतलब 4 बाई ये रेजिस्टेंस हो गया 400 ओम, तो ये करंट आ गया हमारे पास वन अपॉन हंड्रेड, मतलब ten into ten to the power minus three ampere, या बोल दो ten to the power minus two ampere, इतना करंट आ गया। अब बोला जाए कि डायोड्स पे इसमें क्या, इसने बोला है कि अगर दोनों को दोनों डायोड अगर आइडेंटिकल है तो पर डायोड पावर डिसिपेशन बताना है। तो देखो डायोड में से करंट कितना जा रहा है, ten to the power minus two, voltage पता है एट वोल्ट, तो पावर आ जाएगा दोनों डायोड्स पे टोटल, वो आ जाएगा ten to the power minus two into eight, तो ये आ जाएगा eight into ten to the power minus two, या बोल दो eight into ten to the power minus three watt, eighty milli volt. अब एटी मिली वोल्ट जो है वो दोनों पे डिसिपेट हुआ है और दोनों आइडेंटिकल है, तो दोनों पे क्या रहा होगा, फोर्टी फोर्टी पर डायोड रहा होगा। इसने पर डायोड पूछा है तो फोर्टी आंसर हो जाएगा हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ चलते हैं। बोला ये हमारे पास एटॉमिक Physics का क्वेश्चन आ चुका है। अब बोला a hydrogen atom initially in the ground state is excited by absorbing a photon of wavelength 980 angstrom. कि हाइड्रोजन जो है हमारे पास n इक्वल टू वन में है और ये इसने एक फोटोन एब्जॉर्ब किया जिसका लैम्बडा दे रखा है 980 एंगस्ट्रॉम, जिसको एब्जॉर्ब करके ये एक्साइट हो जाएगा मान लो nth state में। तो पहले तो मैं n की वैल्यू निकाल लेता हूँ, तो one upon lambda equal to R, R की वैल्यू अगर लिखी जाए तो एंगस्ट्रॉम में one point one into ten to the power minus three R Z square one upon N L square minus one upon N H square. यहां से एन की वैल्यू निकालें तो ये आ जाएगा हमारे पास फोर, ठीक है, ये आ जाएगा हमारे पास फोर, मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो एन इक्वल टू फोर तक एक्साइट हुआ है। अब क्या बोला है इसने, बोला है इसने the radius of atom in this in the excited state in terms of Bohr radius. Clear है क्या, एक्स रेडियस बतानी है, तो रेडियस की वैल्यू आती है हमारे पास एन स्क्वायर बाई जेड, ठीक है, इंटू ए नॉट। अगर ए नॉट हमारे पास क्या है, ग्राउंड स्टेट की है। तो एन की वैल्यू रख दो, फोर का स्क्वायर, जेड की वैल्यू कितनी है, हाइड्रोजन के लिए बोला है तो वन इंटू ए नॉट, तो ये वैल्यू आ जाएगी सिक्सटीन ए नॉट. तो ये जो है हमारे पास उसकी ग्राउंड स्टेट की कंपेरिजन में सिक्सटीन टाइम वाली रेडियस में ऑर्बिट कर रहा होगा, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा first option. Clear. Next question number forty seven की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में बोला है in a hydrogen like atom when an electron jumps from M shell to the L shell. तो बेसिकली है क्या, ये हमारे पास के एल एम एन मतलब वन टू थ्री फोर। अब क्या बोला है इसमें, हाइड्रोजन में इलेक्ट्रॉन जंप किया एम से एल में, एम से एल में जंप किया मतलब थ्री से टू में आया ये। आगे क्या बोला है, the wavelength of the emitted radiation is lambda, यहां से लैम्बडा वेवलेंथ की निकली है, ठीक है भाई। आगे बोला है if an electron jump from N to L, N में से एल में अगर जंप करे तो यहाँ पर वेवलेंथ इसने पूछी है लैम्बडा डैश की वैल्यू क्या, तो कोई दिक्कत नहीं है, ट्रांजिशन के फॉर्मूले लगाओ, यहाँ पर लिखे तो वन अपॉन लैम्बडा की वैल्यू आ जाएगी R Z square one upon N L square minus one upon N H square. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास, लैम्बडा की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से thirty six by five R, Z की वैल्यू वन है। क्लियर। दूसरे ट्रांजिशन के करस्पॉन्डिंग लिखो तो लिखेंगे one upon lambda dash R Z square, R Z, ठीक है, R Z square one upon N L square minus one upon N H square, ठीक है। सॉल्व करते हैं तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास one upon lambda dash Z square की वैल्यू वन हो जाएगी, तो आर ये आ जाएगा हमारे पास twelve by four into sixteen, तो ये गया हमारे पास थ्री, तो यहाँ से लैम्बडा डैश की वैल्यू आ गई सिक्सटीन बाई थ्री आर। अब इसको लैम्बडा के टर्म्स में कन्वर्ट करना है तो यहाँ से वन अपॉन आर की वैल्यू रख दो, वन अपॉन आर की वैल्यू कितनी है यहाँ से five lambda by thirty six, तो ये आ जाएगा sixteen by three into five lambda by thirty six. तो ये वैल्यू देखो चार से जाएगा हमारे पास फोर टाइम्स, ये जाएगा हमारे पास नाइन टाइम्स, तो ये आ जाएगा twenty by twenty seven lambda. तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्योरली फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखें जरा, बोला है इसमें an alpha particle of mass small m suffers one dimensional elastic collision with a nucleus at rest of unknown mass. It is scattered directly backward, losing 64% of initial kinetic energy, the mass of the unknown nucleus. Basic collision type का क्वेश्चन है कि ये हमारे पास हीलियम हो गया जो मान लो we speed से जा रहा है, ये कैपिटल एम मास की एक रेस्ट पे न्यूक्लियस से हिट किया और कॉलिजन के बाद में ये मान लो we dash से पीछे आने लग गया। क्लियर, ये कैपिटल एम आगे जाने लग जाएगा, तो इसने अपनी 64% एनर्जी लॉस कर दी। तो सिंपल इलास्टिक कॉलिजन का फॉर्मूला कहाँ मिल तो क्या होता है हमारे पास, इसकी फर्स्ट पार्टिकल की जो फाइनल वेलोसिटी है वो हम लिख सकते हैं M one minus M two into U वन, अगर इनिशियल you one मान लूँ मैं तो plus two M two U two upon M one plus M two, direct formula लगाएं बी डैश मिल जाएगा। तो बी डैश की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी हमारे पास small m minus capital M, initial velocity U one upon M plus M. Clear? ये आ गई फाइनल स्पीड। अब इसने बोला है कि लॉस्ट एनर्जी 64% है, तो रिमेनिंग एनर्जी कितनी हो जाएगी 36%। तो मैं रिमेनिंग एनर्जी की बात कर लेता हूं, देखना रिमेनिंग एनर्जी क्या लिखेंगे, हाफ मास है इसका स्मॉल एम इंटू स्पीड है इसकी बी डैश का स्क्वायर, मतलब m minus m upon m plus m into v का होल स्क्वायर। ये तो आ गई इसकी रिमेनिंग एनर्जी, जो कि ये इनिशियल का हमारे पास 36%। क्लियर? अब देखो ये वैल्यू जो है इसको मैं स्मॉल एम माइनस एम की बजाय capital M minus small m रख देता हूँ, ताकि केवल मैग्नीट्यूड बचे ये, क्योंकि एम ज़्यादा है स्मॉल एम कम है। ठीक है, अब सॉल्व करते हैं। हाफ एम से हाफ एम गया, दोनों तरफ रूट ले लो, तो m minus m upon m plus m, v square से तो we square गया 0.6, तो ये वैल्यू आ जाएगी m minus m equal to zero point six capital M plus zero point six small m, तो ये वैल्यू आ गई यहाँ से zero point four capital M equal to one point six small m, तो कैपिटल एम की वैल्यू आ गई 4 टाइम्स स्मॉल एम, मतलब जो भी न्यूक्लियस है वो हीलियम से 4 टाइम्स ज़्यादा मास का होगा, तो थर्ड ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं जरा क्या बोला है इसमें, radiation coming from transition n equal to two to n equal to one in hydrogen atom falls on helium plus ion in n equal to 1 and 2, then the possible transition of helium ions as the absorbed energy from the radiation. कि भाई पहले तो क्या हुआ, हाइड्रोजन में 2 से 1 तक गया ये, तो यहाँ पर तो 10.2 का जो है हमारे पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटोन रिलीज हुआ है, ये फोटोन हीलियम में 1 और 2 में गिरा, तो वो कहां तक जा सकते हैं। तो देखो हीलियम में अगर तुम देखो ना, तो 1 वाले को एक्साइट होने के लिए मिनिमम 40.8 चाहिए, जो कि मिली नहीं है, तो ये तो हो नहीं सकता, 1 वाला ट्रांजिशन तो खत्म। 2 वाले चेक करते हैं, तो देखो 2 से इसको ऊपर एक्साइट होना, ये एनर्जी मैंने लिख ली है क्योंकि 13.6 इंटू जेड स्क्वायर फार्मूला आता है, तो तुम उससे इजीली लिख सकते हो। ठीक है, अब एन इक्वल टू 2 से एक्साइट होना है, तो देखो 2 से जब 3 जाएगा तो 7.56 चाहिए, तो कम है, ज़्यादा मिल रही है तो इतना तो एब्जॉर्ब करेगा नहीं, क्योंकि फोटोन एग्जैक्ट उतनी ही एनर्जी एब्जॉर्ब करता है जितनी उसकी रिक्वायरमेंट होती है, ना कम ना ज़्यादा। ठीक है, तो यहाँ से अगर यहाँ की बात करूँ कि 2 से अगर 4 में जाए तो कितना आ जाएगा, तो ये हमारे पास जो है सम जो है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का आ रहा है, तो मैं कह सकता हूँ 2 से 4 में जाएगा वो, तो सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 50 देखें जरा। 50 में क्या बोला है, taking the wavelength of first Balmer line in hydrogen spectrum n equal to 3 to n equal to 2, Three to n equal to two S six six zero nanometre, the wavelength of the second Balmer line four to two. ठीक है, तो पहले तो क्या है हमारे पास थ्री से टू में आई, उसके लिए लैम्बडा वन हमको दे रखा है सिक्स सिक्स जीरो नैनोमीटर। अब अगली जो है वो हमारे पास फोर से टू में आ रही है, इसके करस्पॉन्डिंग लैम्बडा टू निकालना, कोई दिक्कत नहीं है, लगाओ फॉर्मूला, तो one upon lambda one equal to R Z square, one upon lower state का square minus one upon higher state का स्क्वायर। ठीक है, यहाँ से लिखेंगे one upon lambda two equal to R Z square second वाले के लिए, तो one upon four minus one upon sixteen, तो यहाँ से दोनों को डिवाइड कर दो, तो lambda two upon lambda one, lambda one की value six six zero nanometre equal to ये आ जाएगा हमारे पास five by thirty six upon twelve by four into sixteen. तो यहाँ से लैम्डा टू की वैल्यू सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगी four eight eight point nine nanometre. Second option correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन। हाँ भाई, फिफ्टी वन में क्या बोला है, a helium plus ion is in its first excited state. First excited state मतलब n equal to two, first से ग्राउंड स्टेट से वो एक्साइटेड हो चुका है। तो n equal to to में क्या पूछा है, इट्स आयोनाइजेशन एनर्जी। तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, आयोनाइजेशन एनर्जी होती है हमारे पास thirteen point six Z square upon N square. अब भाई थर्टीन पॉइंट सिक्स जेड helium है हमारे पास तो टू का स्क्वायर, और टू से ही एक्साइट करना है तो टू का स्क्वायर, तो यहाँ से थर्टीन पॉइंट सिक्स ही हमारे पास क्या आ जाएगी, आयोनाइजिंग एनर्जी आ जाएगी। फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते जरा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू बोला in lithium plus electron is first electron is in in lithium plus electron in first Bohr orbit is excited to a level by a radiation of wavelength lambda. When the ion gets de-excited to the ground state in all possible ways including intermediate emissions, a total of six spectral lines are absorbed. What is the value of lambda? कि इलेक्ट्रॉन जो है अपनी ग्राउंड स्टेट से क्या गया, किसी nth state में पहुंच गया किसी लैम्बडा को एब्जॉर्ब करके, क्लियर। और जब यहां से डी एक्साइट हुआ तो डी एक्साइट होने पर टोटल स्पेक्ट्रम लाइंस जो आएंगी एन से वन में आने के लिए वो आएंगी n into n minus one by two, और ये वैल्यू इसने दे रखी है सिक्स, तो यहाँ से देखो n into n minus one की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, तो एन आ गया यहाँ से हमारे पास फोर, क्लियर है क्या, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व हो जाएगा, मतलब ये फोर्थ में गया है। अब ये इसके करस्पॉन्डिंग लैम्बडा पूछा, इजीली निकाल सकते हैं, तो भाई one upon lambda equal to R, R मतलब one point one into ten to the power seven, Clear, ten to the power seven metre inverse में आ जाएगा into Z square. Z square हमारे पास लिथियम है तो लिथियम का स्क्वायर थ्री का square, one upon N L square मतलब one minus one upon N H square. ये वैल्यू जब हम सॉल्व करेंगे तो लैम्बडा की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी टेन पॉइंट एट नैनोमीटर। ओके, हाँ भाई, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री में क्या बोला है, an excited helium plus ion emits two photon in succession with wavelengths one zero eight point five nanometer and thirty point four nanometer in making a transition to ground state. कि जो हमारे पास हीलियम प्लस आयन में, हीलियम प्लस आयन में जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन है वो मान लो किसी nth excited state में, जहां पर एन टू में, यहां से पहले तो वो एन वन में आया, एन वन में जब में आया तो इसने one zero eight point five nanometre की क्या इमिट किया हमारे पास, एक वेवलेंथ इमिट किया, ठीक है भाई। उसके बाद एन वन से ये किसमें आ गया, ग्राउंड में, तो यहां इसने थर्टी पॉइंट फोर नैनोमीटर की एक और वेवलेंथ इमिट की है। तो इसने बोला है कि इस करस्पॉन्ड अगर ऐसा हुआ तो बताओ लैम्बडा की वैल्यू क्या है, सॉरी, तो ये the quantum number n corresponding to its initial state, तो इनिशियल स्टेट मतलब एन टू की वैल्यू इसने पूछी है। कोई दिक्कत नहीं है कि भाई जब यहाँ से यहाँ तक आया है, यहाँ से यहाँ तक आया तो इससे यहाँ तक आने में, यहाँ से यहाँ तक आने में टोटल एनर्जी रिलीज हुई है वो फोटोन की एनर्जी के इक्वल है, तो एनर्जी लिखते हैं। पहले ट्रांजिशन में एनर्जी कितनी आई, तो भाई हमारे पास फॉर्मूला दे रखा है बारह सौ चालीस electron volt upon lambda angstrom में, तो one zero eight point five nanometre में equal to thirteen point six Z, helium है हमारे पास तो Z square one upon N L square मतलब बीच वाला N one square minus one upon N two square. ये तो पहले ट्रांजिशन के लिए आ गया। दूसरे के लिए बोले तो बारह सौ चालीस अपॉन तीस पॉइंट चार nanometre equal to thirteen point six into Z square one upon N L square minus one upon N H square. Clear, ये इक्वेशन नंबर वन, ये इक्वेशन नंबर टू, दोनों को अगर ऐड कर देंगे तो एन वन गायब हो जाएगा, एन टू की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी हमारे पास फाइव, ठीक है। हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर बोला the electron in hydrogen atom first jumps from the third excited state. मतलब ऐसा एक्साइटेड स्टेट बेसिकली है क्या, ये है हमारे पास एन इक्वल टू वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। क्लियर, जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से आ जाएगा तो ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट होगी, ये हमारे पास सेकंड, ये हमारे पास थर्ड, मतलब फोर जो है वो थर्ड एक्साइटेड स्टेट है, थ्री जो है वो सेकंड एक्साइटेड स्टेट है। तो बोला है इसने कि इलेक्ट्रॉन जो है पहले थर्ड से सेकंड एक्साइटेड स्टेट में गया, मतलब फोर से थ्री में गया, उसके बाद and subsequently to the first, उसके बाद थ्री से टू में गया है। तो इसके करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ जो है the ratio of respective wavelength, यहाँ लैम्बडा वन इमिट हुआ, यहाँ लैम्बडा टू इमिट हुआ है ऑफ the photon से, तो लैम्बडा वन लैम्बडा टू का रेशियो बताना। तो देखो लगाओ फॉर्मूला, फर्स्ट ट्रांजिशन के लिए लिख सकते हैं one upon lambda one equal to R Z square, one upon lower state का square minus one upon higher state का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से लिखेंगे सेकंड के लिए तो one upon lambda two equal to R Z square, one upon lower state का square minus one upon higher state का स्क्वायर, दोनों को डिवाइड कर दो तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास देखो lambda one by lambda two निकालना ना, तो equation number one equation number two आप डिवाइड कीजिए two upon one, two upon one अगर अपन करते हैं तो ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ से हमारे पास lambda one by lambda two equal to, पहले ये आ जाएगा तो ये आ जाएगा five by four into nine, फिर ये आ जाएगा हमारे पास seven by nine into sixteen. देखो नाइन से नाइन गया, फोर से ये फोर टाइम्स गया, तो ये आ गया ट्वेंटी बाई सेवन। तो इनका जो रेशो ट्वेंटी बाई सेवन मतलब फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो हमारा डिस्कशन जो है वो फर्स्ट यूनिट फोर्टीन का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं आपको इसके पार्ट टू के साथ। तब तक सभी बच्चों को गुड लक, thank you.